Information Technology Centre को Subscribe करने के लिए ये वाला बटन दबाएं। Welcome friends, मेरे चैनल Information Technology Centre में आपका फिर से स्वागत है। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर Subscribe करें। आज हम देखने वाले हैं LIC Bima Shree Plan की 100% सही और संपूर्ण जानकारी। ये हमारी LIC की सीरीज चल रही है जिसमें मैं कंप्लीट सारे LIC के प्लान्स आपको बता रहा हूं। तो चलते हैं आज की वीडियो पर। सबसे पहले मैं बता दूं फ्रेंड्स कि LIC के इंश्योरेंस प्लान्स में बहुत सारे प्लान चलते हैं, जिसमें एंडोमेंट प्लान में ये 9 प्रकार के प्लान हैं और इन सभी के वीडियो चैनल पर अवेलेबल हैं। LIC की प्लेलिस्ट जरूर देखें। फिर उसके बाद देखेंगे तो हम होल लाइफ प्लान्स में एक प्लान है जीवन उमंग प्लान 945 के नाम से, और यही यहाँ पर भी है 945, ये दोनों सेम है। फिर है मनी बैक प्लान्स में ये 9 प्रकार के प्लान है, जिसमें हम 8 प्लान के वीडियो बना चुके हैं। आज हमारा नौवां प्लान चल रहा है bima shree plan. इसके बाद देखेंगे तो LIC के पास टर्म एश्योरेंस प्लान्स में 3 प्रकार के प्लान हैं और 6 प्रकार के राइडर्स हैं। तो ये 6 के 6 राइडर क्या होते हैं इसी वीडियो में मैं चर्चा करने वाला हूं। अब आज के प्लान पर आते हैं। आज के प्लान का नाम है LIC Bima Shree plan 948 948। तो देखते हैं ये है क्या। This plan is a non linked not linked to the share market. सबसे पहले मैं क्लियर कर दूं, जो bima shree plan है इसमें जो भी आप पैसा जमा कराएंगे वो Share Market में नहीं लगाया जाएगा। इसका मतलब कि Share Market में आने वाले उतार चढ़ावों से ये स्वतंत्र है, बचा हुआ है। ये पार्टिसिपेटिंग प्लान है। Policy holder will participate in the profits. जो भी LIC को प्रॉफिट्स होते हैं bima shree से, उसमें कुछ हिस्सा वो आपको भी देगी। इंडिविजुअल प्लान है, ये जॉइंट अकाउंट के रूप में नहीं लिया जा सकता, इंडिविजुअल किसी के भी नाम पर लिया जा सकता है। Life insurance savings plan which offers an attractive combination of protection and saving. इस प्रकार से ये आपको सेविंग भी हेल्प करता है सेविंग में, और साथ में इंश्योरेंस से आपको प्रोटेक्शन भी देता है। फिर आगे देखते हैं from where to purchase this plan. This plan can be purchased offline through agent as well as online directly through website. मैं फिर से कह रहा हूं, LIC के लगभग सभी प्लान्स जल्दी ही ऑनलाइन परचेजिंग के लिए अवेलेबल हो जाएंगे। भारत में डिजिटलाइजेशन बहुत तेज गति से बढ़ा है आगे, तो आपको ये सारे प्लान्स ऑनलाइन अवेलेबल हो जाएंगे। आप LIC India पर जाके चेक कर लें। फिर आगे देखते हैं eligibility conditions and important facts देख लेते हैं। तो सबसे पहले मिनिमम सम अश्योर्ड, अगर आप इस प्लान को लेना चाहते हैं तो कम से कम कितने रुपए का बीमा कराना पड़ेगा? 10 लाख रुपए का। 10 लाख रुपए का मिनिमम बीमा रखा गया है इसमें। और मैक्सिमम सम अश्योर्ड कितना रखा गया है? नो लिमिट, यानी कि 10 लाख या उससे अधिक का आपको बीमा करवाना पड़ेगा। पॉलिसी टर्म, इसमें 4 प्रकार की पॉलिसी टर्म रखे गए हैं, फोर्टी, 14 साल वाला, 16 साल वाला, 18 साल वाला और 20 साल वाला। इन चारों में से ही कोई एक पॉलिसी टर्म आपको लेना पड़ेगा कि मैं इतने साल की पॉलिसी लेना चाहता हूं, वो आप पे डिपेंड करता है।
फिर आगे देखते हैं प्रीमियम पेइंग मेथड। ये लिमिटेड प्रीमियम पेइंग मेथड है। लिमिटेड प्रीमियम क्या होता है? Policy term oblique premium paying term. Limited premium का मतलब होता है कि जितने साल का पॉलिसी टर्म है उससे कम साल जब आप प्रीमियम चुकाते हैं तो उसे लिमिटेड प्रीमियम पेइंग कहते हैं। तो इस केस में प्रीमियम पेइंग टर्म क्या है? पॉलिसी टर्म में से आप फोर ईयर घटा दो तो आपका प्रीमियम पेइंग टर्म आ जाएगा। जैसे चौदह साल की पॉलिसी लेंगे तो उसमें से चार गए तो दस साल प्रीमियम चुकाना पड़ेगा। सोलह साल की पॉलिसी के लिए बारह साल, अठारह साल की पॉलिसी के लिए चौदह साल और बीस साल की पॉलिसी के लिए आपको सोलह साल तक ही प्रीमियम चुकाना है। फिर आगे बढ़ते हैं हम, तो मिनिमम एंट्री एज देख लेते हैं। इस पॉलिसी में आठ वर्ष के बच्चे के नाम पर भी ये पॉलिसी ली जा सकती है। मिनिमम एज आठ वर्ष रखी गई है। फिर है policy term maximum age at entry. तो चौदह साल का अगर आप प्लान लेना चाहते हैं, ये ये पॉलिसी चौदह साल के लिए लेना चाहते हैं तो आपकी अधिकतम उम्र पचपन साल होनी चाहिए। सोलह साल के लिए अगर ये प्लान लेना चाहते हैं तो आपकी उम्र इक्यावन साल से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। अट्ठारह साल के अगर ये प्लान लेना चाहते हैं तो अड़तालीस साल से ज्यादा उम्र नहीं होनी चाहिए। और अगर बीस साल का ये प्लान आप परचेज करना चाहते हैं तो आपकी उम्र पैंतालीस वर्ष से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। फिर आगे देखते हैं policy term minimum age at maturity. चौदह साल की अगर पॉलिसी लेते हैं तो कम से कम आपकी जो मैच्योरिटी की एज होनी चाहिए वो बाईस साल, बाईस साल से कम नहीं होनी चाहिए मैच्योरिटी पर। सोलह वर्ष की पॉलिसी लेते हैं तो आपकी मैच्योरिटी एज कम से कम चौबीस साल होनी चाहिए। अठारह वर्ष की पॉलिसी के लिए कम से कम मैच्योरिटी एज छब्बीस साल होनी चाहिए और बाईस साल की, बीस साल की पॉलिसी के लिए कम से कम मैच्योरिटी एज आठ वर्ष होनी चाहिए। ध्यान दें, इसमें जो मिनिमम मैच्योरिटी एज है वो पॉलिसी जो टर्म है उसमें हमने मिनिमम एज आठ वर्ष जोड़कर आगे इसको निकाला है। फिर है policy term maximum age at maturity. तो चौदह साल की पॉलिसी के लिए आपकी अधिकतम उम्र मैच्योरिटी के समय उनहत्तर वर्ष हो सकती है। सोलह साल की पॉलिसी के लिए सड़सठ वर्ष हो सकती है। अठारह साल की पॉलिसी के लिए छियासठ वर्ष हो सकती है और बीस साल की पॉलिसी के लिए आपकी मैच्योरिटी एज पैंसठ वर्ष से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। फिर उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं premium paying method. Premiums can be paid regularly at yearly, half yearly, quarterly और monthly intervals. Monthly premiums through national automated clearing house NACH only और थ्रू सैलरी डिडक्शंस। आप चाहें तो एनुअल प्रीमियम चुकाएं, एक वर्ष में एक बार प्रीमियम चुकाएं, छह महीने में प्रीमियम चुकाएं या तीन महीने में या हर महीने, आपकी इच्छा पर डिपेंड करता है। Guaranteed additions of basic sum assured. ध्यान दें, इस पॉलिसी में आपको गारंटीड एडिशन दिया जाएगा और वो किसका होगा? बेसिक सम अश्योर्ड का। जितने रुपए का आपने बीमा लिया है उसके आधार पर गारंटी एडिशन दिया जाएगा। तो देखिए, फर्स्ट फाइव ईयर पॉलिसी के फर्स्ट फाइव ईयर्स में आपको बेसिक सम अश्योर्ड का पांच प्रतिशत प्रति वर्ष बोनस दिया जाएगा। ध्यान रखना, पांच सालों के लिए प्रति वर्ष पांच परसेंट के हिसाब से बोनस दिया जाता है।
फिर छठे साल से लेके जब तक आप प्रीमियम चुकाते हैं तब तक आपको 5.5% के हिसाब से और बोनस दिया जाएगा। तो पहले पांच साल की रेट है 5%, फिर छठे साल से लेकर प्रीमियम चुकाने की अंतिम जो साल है उस तक आपकी रेट रहेगी 5.5% प्रति वर्ष बेसिक सम अश्योर्ड पर। फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं तो हम देखते हैं लॉयल्टी एडिशंस। ये नॉट गारंटीड है। नॉट गारंटीड मतलब कि जनरली लॉयल्टी एडिशन देती है LIC, लेकिन कितना परसेंट रहेगा, क्या रहेगा, इसकी कोई पहले से कैलकुलेशन नहीं होती। Loyalty addition is an additional amount payable in the year when the policy results into a claim either by death or maturity. जब पॉलिसी होल्डर की डेथ होती है, मैच्योरिटी होती है, तभी ये क्लेम दिया जाता है और उसमें लॉयल्टी एडिशन जनरली LIC के द्वारा जोड़ा जाता है। फिर आगे बढ़ते हैं, policy term oblique payment of survival benefit of basic sum assured. ध्यान दें, अलग अलग पॉलिसी टर्म के लिए सर्वाइवल बेनिफिट की अलग अलग रेट रखी गई है। जैसे 14 वर्ष के पॉलिसी अगर लेते हैं, ध्यान दें, सबसे पहले मैं एक चीज क्लियर कर दूं कि चारों ही प्रकार के टर्म में दो बार आपको सर्वाइवल बेनिफिट दिया जाएगा, दो बार आपको सर्वाइवल बेनिफिट दिया जाएगा। अगर 14 साल की पॉलिसी लेते हैं तो 30% पैसा किसका, जितने रुपए का आपने बीमा लिया है बेसिक सम अश्योर्ड, तो 30% पैसा दो बार दिया जाएगा, एक 10वें साल में पॉलिसी के और एक 12वें साल में, यानी कि 30% पैसा 10वें साल में दिया जाएगा और फिर से 30% पैसा 12वें साल में। इसी प्रकार से 16 साल की पॉलिसी में 35% के हिसाब से दो बार पैसा दिया जाएगा, 12वें साल में और 14वें साल में। 18 साल की अगर पॉलिसी लेते हैं तो 40% पैसा दो बार दिया जाएगा, 14वें साल में और 16वें साल में। और इसी प्रकार से 20 साल की पॉलिसी लेते हैं तो 45% पैसा आपको दो बार में दिया जाएगा, 45% 16वें साल में भी मिलेगा और 18वें साल में भी 45% मिलेगा। फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं, policy term oblique maturity benefit देख लेते हैं। तो basic sum assured, guaranteed addition और लॉयल्टी एडिशन, इन तीनों का जो अमाउंट होगा वही आपका मैच्योरिटी अमाउंट बनेगा। मेन बात यह है कि बेसिक सम अश्योर्ड 14 साल की अगर आपकी पॉलिसी है तो आपको मैच्योरिटी पर 40% पैसा मिलेगा बेसिक सम अश्योर्ड का। क्यों सर 40% क्यों? क्योंकि 60% पैसा आप ऑलरेडी सर्वाइवल बेनिफिट में ले चुके हैं, इसलिए। ऐसे ही 16 साल की पॉलिसी में केवल 30% पैसा मिलेगा क्योंकि 70% पैसा आप पहले ही सर्वाइवल बेनिफिट में ले लेंगे। 18 साल की पॉलिसी में 20% पैसा मिलेगा और 20 साल की पॉलिसी में केवल 10% पैसा दिया जाएगा मैच्योरिटी पर, क्योंकि बाकी का 90% पैसा आप पहले ही ले चुके होंगे सर्वाइवल बेनिफिट के रूप में। साथ में आपको गारंटीड एडिशन का अमाउंट दिया जाएगा और लॉयल्टी एडिशन का अमाउंट दिया जाएगा।
फिर उसके बाद देखते हैं हम death during first five years. अगर पॉलिसी होल्डर की डेथ पहले पाँच साल में हो जाती है तो उसको क्या मिलेगा? देखिए, higher of 125% of basic sum assured और 7 टाइम्स ऑफ एनुअलाइज्ड प्रीमियम और 105% of total premiums paid up to the date of death. इन तीनों में से जो सबसे ज्यादा होगा वो पैसा प्लस गारंटीड एडिशन आपको मिलेगा। जनरली बेसिक सम अश्योर्ड का 125% पैसा ही ज्यादा होता है, तो एक तरह से कह सकते हैं आपको अगर पहले पांच साल में पॉलिसी होल्डर की डेथ हो गई तो उसे बेसिक सम अश्योर्ड का 125% प्लस गारंटीड एडिशन ये दोनों मिलाकर दिया जाएगा। फिर उसके बाद बात करते हैं हम death after completion of five policy years but before the date of maturity. अगर पांच साल के बाद डेथ हो जाती है, मैच्योरिटी से पहले हो जाती है, तब क्या मिलेगा? तब अभी जो मिल रहा था उसमें लॉयल्टी एडिशन और एक्स्ट्रा मिल जाएगा, यानी कि बेसिक सम अश्योर्ड का 125% मिलेगा, साथ में गारंटीड एडिशन और साथ में लॉयल्टी एडिशन भी इस केस में मिलेगा। तो यहाँ तीन चीजें मिलेंगी, वहां दो चीजें मिल रही थी, यहाँ तीन चीजें मिलेंगी। अब देख लेते हैं छोटा सा चार्ट। ये हमारा पॉलिसी टर्म है चौदह, सोलह, अट्ठारह और बीस का। तो चौदह साल की पॉलिसी लेनी है तो कम से कम एज आठ वर्ष है, प्रीमियम आपको दस साल चुकाना है, मैक्सिमम एज पचपन साल है, मिनिमम एज एट मैच्योरिटी बाईस साल है और मैक्सिमम एज एट मैच्योरिटी उनहत्तर साल है। और पेमेंट ऑफ सर्वाइवल बेनिफिट तीस परसेंट दो बार दिया जाएगा, दसवें और बारहवें साल में। इसी प्रकार से पूरा चार्ट आपको रीड कर लेना है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, अब उदाहरण पे आ जाते हैं। मान लीजिए किसी पॉलिसी होल्डर की एज है छत्तीस साल, ठीक है, और सम अश्योर्ड लिया है उसने एक करोड़ का बीमा लिया है। उसने कितने का रुपए का बीमा लिया है? एक करोड़ का। तो देखिए ऐसे इस केस में policy term oblique premium paying term and annual premium paying term, तो ये चौदह साल की पॉलिसी, ये सोलह साल की, अट्ठारह साल की, ये बीस साल की पॉलिसी। चौदह साल की पॉलिसी के लिए केवल दस साल प्रीमियम चुकाना है। प्रति वर्ष ग्यारह लाख चौवालीस हजार नौ सौ तैंतीस रुपए का प्रीमियम बनेगा और टोटल प्रीमियम दस सालों तक कितना बनेगा? एक करोड़ बारह लाख सत्ताईस हजार चार सौ इकहत्तर का। सोलह साल की पॉलिसी लेते हैं तो केवल बारह साल प्रीमियम चुकाना है और चौरानवे लाख चौ ये है हमारा नौ लाख पैंतालीस हजार चार सौ चौबीस, नौ लाख पैंतालीस हजार चार सौ चौबीस प्रीमियम बनेगा और आपको टोटल प्रीमियम एक करोड़ तेरह लाख पैंसठ हजार आठ सौ बानवे चुकाना है। यहाँ अट्ठारह वर्ष की अगर पॉलिसी लेते हैं तो चौदह साल प्रीमियम चुकाएंगे आठ लाख सैंतीस हजार एक सौ इक्यानवे रुपए प्रति वर्ष के हिसाब से, एक करोड़ चौदह लाख छियासी हजार नौ सौ उनचास पूरे आप चौदह साल में चुकाएंगे। बीस साल की पॉलिसी के लिए आपको सोलह साल का प्रीमियम चुकाना है सात लाख उनचास हजार एक सौ उन्नीस रुपए प्रति वर्ष के हिसाब से, एक करोड़ सात सत्रह लाख तैयलीस हजार नौ सौ चौवन रुपए आप सोलह साल में चुकाएंगे। तो ये हो गया हमारा वार्षिक प्रीमियम और ये टोटल प्रीमियम हो गया अलग अलग पॉलिसी के हिसाब से।
गारंटीड एडिशन मैं पहले बोल चुका हूँ, फर्स्ट फाइव पॉलिसी ईयर्स में पाँच परसेंट है और छठे साल से लेके प्रीमियम एंड तक पाँच पॉइंट पाँच परसेंट के हिसाब से। तो देख लेते हैं, चौदह साल की पॉलिसी के लिए दस साल प्रीमियम चुकाना है तो यहाँ देखिए पाँच परसेंट, एक करोड़ का पाँच परसेंट प्रति वर्ष मिलेगा। तो एक करोड़ का पाँच परसेंट कितना हुआ? पाँच लाख। तो पाँच वर्ष में कितना हो गया? पच्चीस लाख। तो पच्चीस लाख तो ये हो गया, प्लस पाँच पॉइंट पाँच परसेंट पैसा छठे साल से लेकर प्रीमियम पेइंग टर्म तक। तो यहाँ प्रीमियम पेइंग टर्म कितना है? दस साल। तो छठे साल से दसवें साल तक जितना पैसा होगा वो ये बनेगा सत्ताईस लाख पचास हजार। और इन दोनों को जोड़ देंगे तो ये टोटल जो हमारा गारंटीड एडिशन है वो निकल के आ जाएगा बावन लाख पचास हजार। तो इस तरह से ये कैलकुलेशन की गई है, आप इसको और देख सकते हैं। फिर आगे है policy term slash payment of survival benefit of basic sum assured. अब ध्यान दें, अगर चौदह साल की पॉलिसी है तो मैंने बताया तीस परसेंट पैसा आपको दसवें और बारह साल में मिलेगा, यानी कि तीस लाख रुपए आपको दसवें साल में और तीस लाख रुपए आपको बारहवें साल में मिल जाएंगे पॉलिसी के। टोटल साठ लाख रुपए आपको मेच्योरिटी से पहले ही मिल जाएगा। सोलह साल, सोलह वर्ष की अगर लेते हैं पॉलिसी तो इस केस में पैंतीस पैंतीस लाख मिल जाएंगे और सत्तर लाख टोटल मिल जाएगा। अठारहवें साल की, अठारह साल की अगर पॉलिसी लेते हैं तो चालीस लाख चालीस लाख मिलकर अस्सी लाख रुपए आपको मिल जाएगा मेच्योरिटी से पहले। और बीस साल की पॉलिसी में आपको पैंतालीस लाख पैंतालीस लाख करके नब्बे लाख रुपए मेच्योरिटी से पहले ही सर्वाइवल बेनिफिट के रूप में मिल जाएंगे। अब आता है मेच्योरिटी पर क्या मिलेगा। मेच्योरिटी पर ये जो एक करोड़ है, एक करोड़ में से जितना सर्वाइवल बेनिफिट मिल गया उसमें से जो बाकी है वो मिलेगा, प्लस गारंटीड एडिशन और लॉयल्टी एडिशन। तो आप देख सकते हैं कि अगर हम यहाँ इसका उदाहरण लें कि बीस साल की पॉलिसी है तो बीस साल की पॉलिसी में क्या मिलेगा मेच्योरिटी पर? मेच्योरिटी से पहले नब्बे लाख तो ये मिल जाएंगे आपको बीस साल वाली पॉलिसी में, और मेच्योरिटी पर दस लाख ये, तो एक तरह से नब्बे और दस एक करोड़ रुपए तो ये मिल जाएंगे। और गारंटीड एडिशन मान लीजिए आपको कितना हो गया यहाँ पे पिचासी लाख पचास हजार ही हो गया, तो एक करोड़ पिचासी लाख, और मान लो चार पांच लाख हो सकता है लॉयल्टी एडिशन मिल जाए, तो एक करोड़ नब्बे लाख रुपए एक तरह से मेच्योरिटी और मेच्योरिटी से पहले आपको मिल जाएंगे। ठीक है। फिर है death during first five years, अगर पहले पांच साल में डेथ होती है तो एक सौ पच्चीस परसेंट आपको बेसिक सम अश्योर्ड का मिलेगा, यानी कि एक करोड़ पच्चीस लाख रुपए। ठीक है, प्लस गारंटीड एडिशन, तो इस केस में एक करोड़ पच्चीस लाख तो ये मिल जाएंगे आपको, और गारंटीड एडिशन मान लीजिए बीस साल वाली पॉलिसी है तो आपको ये नब्बे लाख रुपए और हो जाते हैं, तो एक तरह से दो करोड़ रुपया हो जाता है बीस साल वाली पॉलिसी में। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। इसमें death after completion of five policy years but before the date of maturity, इस केस में आपको एक करोड़ पच्चीस लाख तो ये मिलेंगे एक सौ पच्चीस परसेंट का। ठीक है, साथ में गारंटीड एडिशन, ये मान लीजिए बीस साल की पॉलिसी आपकी तो नब्बे लाख ये, और लॉयल्टी एडिशन और मान लो चार पांच लाख, तो एक तरह से एक करोड़ दस लाख या दो करोड़ दस लाख ऐसे कुछ बन जाएगा आपका अमाउंट। तो आप देख सकते हैं आपने लगाया कितना था प्रीमियम, आपने 20 साल वाली पॉलिसी में आपने प्रीमियम दिया है एक करोड़ सत्रह लाख तैंतालीस हजार नौ सौ चौवन, जबकि आपको मेच्योरिटी पर कितना मिल रहा है, मेच्योरिटी पर आपको मिल रहा है नब्बे लाख प्लस आपको ये दस लाख, एक करोड़, एक करोड़, साथ में गारंटीड एडिशन मिलेगा आपको। गारंटीड एडिशन आपका पिचासी लाख हो जाएगा ये वाला अमाउंट, ये ध्यान दे, नब्बे और दस एक करोड़ तो ये हो गए, और पिचासी लाख आपका गारंटीड एडिशन, तो एक करोड़ पिचासी लाख और उसमें पांच एक लाख लॉयल्टी एडिशन जोड़ोगे तो लो आपको एक करोड़ नब्बे लाख के आसपास पैसा मिलेगा मैच्योरिटी तक, ठीक है। जबकि यहां मैंने अभी अभी बताया आपको यहाँ गारंटी, यहाँ कितना अमाउंट मिलेगा, एक करोड़ पच्चीस लाख, तो ये गारंटीड एडिशन ये पिचासी लाख पचास हजार है, मैं अभी गलती से ये बता गया, पिचासी हजार पचास हजार है ये, पिचासी लाख पचास हजार। तो एक, एक करोड़ पच्चीस लाख में अगर पिचासी हजार पचास लाख जोड़ेंगे तो जितना अमाउंट बनेगा वो प्लस लॉयल्टी एडिशन ये आपको मिलेगा। आप इसको और अच्छी तरह देख लेना। फिर आगे बढ़ते हैं, riders additional benefit in this plan. ध्यान दे, जितने भी पॉलिसी के फायदे होते हैं उसके अतिरिक्त ये फायदे होते हैं। आपको जितने भी फायदे मिलेंगे पॉलिसी खरीदने से, उसके अलावा अगर और फायदे चाहिए तो आप ये राइडर जरूर खरीदें। इस पॉलिसी में मेरी सलाह है कि प्रीमियम वेवर राइडर जरूर खरीदें अगर बच्चे के नाम पर पॉलिसी ले रहे हैं, क्योंकि प्रीमियम आप चुकाते हैं, पेरेंट्स, अगर पेरेंट्स को कुछ हो जाता है तो फिर सारा प्रीमियम बच्चे को चुकाना पड़ता है, इसलिए प्रीमियम वेवर राइडर जरूर लें। ये राइडर्स बहुत कम कीमत पे मिलते हैं, सौ दो सौ रुपए में आपको लाखों रुपए का फायदा करवा देते हैं। तो एक या एक से अधिक राइडर जरूर लें। LIC के पास छह राइडर्स हैं, इसमें पहला, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, इनमें से कोई से भी राइडर आप ले सकते हो, एक भी ले सकते हो और एक से ज्यादा भी ले सकते हो, राइडर जरूर लें। फिर आगे बढ़ते हैं, रिबेट और परचेज एजेंट एंड ऑनलाइन। तो देख लेते हैं मोड रिबेट। ईयरली अगर आप पेमेंट चुकाते हो तो दो परसेंट छूट मिलेगी प्रीमियम पे, हाफ ईयरली में एक परसेंट की छूट मिलेगी, क्वार्टरली, मंथली और सैलरी डिडक्शन में कोई छूट नहीं है। हाई बेसिक सम अश्योर्ड पे कितने की छूट है देखो, तो दस लाख से लेकर उन्नीस लाख तक की पॉलिसी कराते हैं तो कोई छूट नहीं है। बीस लाख से उनचास लाख तक की पॉलिसी कराते हैं तो बेसिक सम अश्योर्ड के पॉइंट जीरो थ्री परसेंट की आपको प्रीमियम पर छूट मिलेगी। पांच पचास लाख की अगर ऊपर की पॉलिसी कराते हो उससे ऊपर तो पॉइंट जीरो पांच परसेंट बेसिक सम अश्योर्ड पर आपको छूट दी जाएगी, ठीक है।
अब देखते हैं date of commencement of risk. तो इसका रिस्क कैसे स्टार्ट होता है, देखिए, commencement of risk insurance starts immediately after, after the acceptance of the policy by LIC।
जैसे ही आप ये पॉलिसी लेते हैं तुरंत आपका रिस्क कवर स्टार्ट हो जाता है। सर ये कोई नई बात है क्या? हाँ है। कुछ पॉलिसी ऐसी होती है जिसमें पॉलिसी लेते ही रिस्क कवर स्टार्ट नहीं होता है, लेकिन इस पॉलिसी में रिस्क कवर स्टार्ट है तुरंत, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। सेटलमेंट ऑप्शन देख लेते हैं। सेटलमेंट ऑप्शन में क्या है? फॉर मैच्योरिटी बेनिफिट और फॉर डेथ बेनिफिट। आप सेटलमेंट ऑप्शन मैच्योरिटी बेनिफिट के लिए भी चूज कर सकते हैं और डेथ बेनिफिट के केस में भी सेटलमेंट ऑप्शन चूज कर सकते हैं। अब ये होता क्या है सेटलमेंट ऑप्शन, जो आप दोनों जगह ले सकते हैं। Settlement option is an option to receive maturity benefit and death benefit in installments over the chosen period of 5 years और 10 years और 15 years instead of lump sum amount under an in force policy as well as paid up policy. कहने का मतलब आपकी मैच्योरिटी हो गई या डेथ हो गई, दोनों ही केस में आप ये चाहते हैं कि मैं एक साथ पैसा नहीं लेना चाहता। आपका परिवार कहता है डेथ हो गई, लेकिन नॉमिनी कहता है कि मुझे एक साथ पैसा नहीं चाहिए, या आपकी मैच्योरिटी हो गई पॉलिसी को और आप कहते हैं कि मुझे एक साथ पैसा नहीं चाहिए, बल्कि मुझे किस्तों में दे दो पैसा। और वो किस्त क्या हो सकती है कि मुझे हर 5 साल में इतना पैसा दे दे LIC, हर 10 साल में इतना पैसा दे दे, हर 15 साल में इतना पैसा दे दे। तो ऐसे आप इंस्टॉलमेंट चूज कर सकते हैं। ध्यान रखना मंथली इंस्टॉलमेंट नहीं, बल्कि यहाँ 5 ईयर, 10 ईयर और 15 ईयर की वो दे रखी है, क्या कहते हैं, इंस्टॉलमेंट्स। तो आप चूज कर सकते हैं जैसे चाहें आप, आपकी इच्छा अनुसार कि कितने सालों में आपको कितना पैसे की जरूरत पड़ने वाली है, वो LIC दे देगी आपकी पेमेंट में से निकाल कर। ग्रेस पीरियड देख लेते हैं हम लोग। ग्रेस पीरियड में देखते हैं तो ग्रेस पीरियड क्या होता है, देखिए, extra time to pay the premium after due date. Extra time दिया जाता है आपको प्रीमियम चुकाने का। होता क्या है इसमें, ड्यू मान लीजिए आपके प्रीमियम की डेट आ गई, उस डेट के बाद भी आपको प्रीमियम चुकाने के लिए और समय LIC के द्वारा दिया जाता है, उसे ही ग्रेस पीरियड कहते हैं। During this period the policy shall be considered in force with the risk cover without any interruption. और इस पीरियड के दौरान भी, ग्रेस पीरियड के दौरान भी आपकी पॉलिसी एक्टिव रहेगी, इनफोर्स रहेगी और आपको पॉलिसी के समस्त लाभ दिए जाएंगे। If the premium is not paid before the expiry of the grace period the policy lapse. और आपने अगर इस ग्रेस पीरियड प्रीमियम की डेट निकल गई, ग्रेस पीरियड की भी डेट निकल गई, उसके बाद भी अगर पैसा जमा नहीं कराया तो आपकी पॉलिसी क्या हो जाएगी, लैप्स हो जाएगी। ग्रेस पीरियड कैसे दिया जाता है, 30 डेज। अगर आप ईयरली, हाफ ईयरली या क्वार्टरली प्रीमियम चुकाते हैं तो 30 दिन तक प्रीमियम की डेट के 30 दिन तक और आपको ग्रेस पीरियड दिया जाएगा कि आप उसमें प्रीमियम चुका लें। और अगर मंथली प्रीमियम चुकाते हैं तो 15 दिन का आपको ग्रेस पीरियड अतिरिक्त समय दिया जाएगा। फिर आगे देखते हैं रिवाइवल ऑफ लैप्स्ड पॉलिसी देख लेते हैं। If the premiums are not paid within the grace period then the policy will lapse. अगर आपका प्रीमियम की डेट भी निकल गई, ग्रेस पीरियड की भी डेट निकल गई और फिर भी आपने प्रीमियम नहीं चुकाया है तो आपकी पॉलिसी क्या हो जाएगी, lapse. A lapse policy can be revived but within a period of 5 years. और अगर आपकी पॉलिसी लैप्स हो गई है तो उसे आप अगले 5 सालों में स्टार्ट कर सकते हैं, उसके बाद स्टार्ट नहीं कर सकते। और आपको जितना आपने प्रीमियम नहीं चुकाया है वो प्लस कुछ इंटरेस्ट आपको चुकाकर ये पॉलिसी आप स्टार्ट कर सकते हैं।
फिर है policy loan available after payment of two years premium. जब आपकी पॉलिसी स्टार्ट हो जाए और दो साल तक आप प्रीमियम चुका दे तो दो साल के बाद आप उसी पॉलिसी पर लोन भी ले सकते हैं, आपको लोन मिल जाएगा। अगर पॉलिसी इनफोर्स है तो आपको 90 परसेंट तक लोन मिल जाएगा और अगर पॉलिसी पेड अप है तो आपको 80 परसेंट तक लोन मिल जाएगा। फ्री लुक पीरियड देख लेते हैं। If the policy holder is not satisfied with the terms and conditions of the policy may be returned to corporation within 15 days from the date of receipt of the policy stating the reason. यदि फ्री लुक पीरियड का होता है एक्स्ट्रा टाइम, मान लीजिए आपने पॉलिसी ली और आप पॉलिसी की टर्म्स एंड कंडीशन से सेटिस्फाई नहीं है, आप खुश नहीं है, तो आप उसे अगले पंद्रह दिन में वापस LIC को वो पॉलिसी लौटा दीजिए, आपका सारा अमाउंट आपको दे दिया जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। In force policy versus paid up policy, अब ये देख लेते हैं ये दोनों क्या होती है। If you continue pay the premiums your life insurance policy will remain active and in force. अगर जब तक आप अपनी पॉलिसी का प्रीमियम चुकाते रहते हैं उसे एक्टिव पॉलिसी या इनफोर्स पॉलिसी कहते हैं। In this case your insurance provider will pay all benefits, और इस केस में आपको जितना भी इंश्योरेंस प्रोवाइडर आपके बेनिफिट्स होते हैं वो प्रोवाइड करता रहेगा, इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी कि ठीक है। When the premium for a life insurance policy is not paid on time and it lapse, then the policy acquires a paid up value and it is considered a paid up value. मान लीजिए प्रीमियम की डेट निकल गई, ग्रेस पीरियड की भी डेट निकल गई, फिर भी आपने प्रीमियम नहीं चुकाया, तो वो पॉलिसी किस में कन्वर्ट हो जाएगी, फिर पेड अप पॉलिसी में कन्वर्ट हो जाएगी। और पेड अप पॉलिसी की एक वैल्यू होती है जिसको फॉर्मूले से निकाला जा सकता है, ठीक है। तो ये होती है paid up value, paid up policy जो इनएक्टिव होती है, ठीक। और उसका पेमेंट कहाँ से काटा जाता है, फिर आपकी ही पॉलिसी के सम अश्योर्ड से अमाउंट काटकर आपकी पॉलिसी को चालू रखा, रखने की कोशिश की जाती है एक तरह से। सरेंडर ऑफ पॉलिसी देख लेते हैं। After first year policy payment is zero. अगर आप इस पॉलिसी को सरेंडर करते हैं पहले साल के बाद तो आपको किसी प्रकार का कोई भी पेमेंट नहीं दिया जाएगा, जीरो पेमेंट मिलेगा आपको। अगर दो साल के बाद करते हैं तो minimum thirty percent and with the increasing year it will increase the maximum policy payment ninety percent. और अगर आप दो साल के बाद इस पॉलिसी को सरेंडर करते हैं तो कम से कम तीस परसेंट पैसा मिलेगा आपको। और जैसे जैसे जितना टाइम आप इस पॉलिसी को लेकर रखते हैं वैसे वैसे आपकी सरेंडर की वैल्यू बढ़ती जाएगी, तो कम से कम तीस परसेंट पैसा मिलेगा और मैक्सिमम आप सरेंडर करने पर नाइन्टी परसेंट तक पैसा ले सकते हैं। वो डिपेंड करता है कि आपकी पॉलिसी को कितने साल हो चुके हैं। अब देखते हैं सुसाइड एक्सक्लूजन देख लेते हैं। सुसाइड के केस में ये पॉलिसी कैसे वर्क करती है। पॉलिसी मस्ट बी इनफोर्स। सबसे पहले पॉलिसी चालू होनी चाहिए तभी सुसाइड में लाभ मिलेंगे। अब क्या है, if the insured person commits suicide within twelve months from the date of commencement of risk, the corporation will not entertain any claim under this policy except for 80% of the total premium paid. यदि जिसने पॉलिसी ली है उसकी एक साल के अंदर अंदर मृत्यु हो जाती है सुसाइड के द्वारा, अगर कोई व्यक्ति पॉलिसी लेने के एक साल के अंदर अंदर सुसाइड कर लेता है तो नॉमिनी को क्या मिलेगा? जितना प्रीमियम चुकाया है उसका 80% प्रीमियम मिलेगा और कुछ भी नहीं मिलेगा। जितना प्रीमियम चुकाया है उसका 80% प्रीमियम और इसके अलावा कुछ भी नहीं मिलेगा। इफ लैप्स नो पेमेंट, और अगर पॉलिसी लैप्स हो रखी है तो कोई पेमेंट नहीं मिलेगा। After 12 months all benefits will be provided even after suicide. और ध्यान दें, अगर एक साल हो चुका है और एक साल के बाद अगर सुसाइड किया है पॉलिसी होल्डर ने, अगर पॉलिसी लेने के एक साल बाद सुसाइड किया है तो जितने भी डेथ के बेनिफिट होते हैं वो समस्त बेनिफिट नॉमिनी को मिलेंगे, इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है। फिर आगे बढ़ते हैं, tax benefit of policy under section 80C। तो देखते हैं tax benefit of policy under section 80C क्या क्या है। तो देखिए, rupees 1.5 lakh will be exempted from tax deduction under section 80C of the Income Tax Act 1961 in each financial year 1 April to 31 March. आपको, आप जब भी इस पॉलिसी को लेते हैं, इस पॉलिसी में जो प्रीमियम चुकाते हैं उसमें आप इनकम टैक्स के सेक्शन 80C के तहत 1.5 लाख तक की छूट ले सकते हैं। 1.5 लाख रुपए तक आपको डिडक्शन मिल जाएगा, छूट मिल जाएगी और ये प्रतिवर्ष ले सकते हैं। प्रतिवर्ष का मतलब क्या होता है? फाइनेंशियल ईयर। 1 अप्रैल से 31 मार्च के टाइम पीरियड को हम फाइनेंशियल ईयर करते हैं और 1 अप्रैल से 31 मार्च के दौरान आप 1.5 लाख रुपए तक की छूट ले सकते हैं अगर इस पॉलिसी में आप पैसा जमा कराते हैं तो सेक्शन 80C के तहत। फिर आगे एक और है tax benefits of policy under section 10(10D। ये देखिए 10(10D में क्या मिलने वाला हमको? Any sum received under a life insurance policy on death और on maturity including bonus will be exempted from tax. आपकी कोई भी पॉलिसी हो, ध्यान देना, किसी भी प्रकार की कोई भी पॉलिसी हो इंश्योरेंस की, अगर वो मेच्योर होती है या डेथ के केस में जो आपको पैसा मिलता है, डेथ हो गई तो जो पैसा मिलेगा वो सारा का सारा, मेच्योर हो गई वो पॉलिसी तो सारा का सारा जो पैसा मिलेगा वो सारा का सारा इनकम टैक्स के सेक्शन 10(10D के तहत कर से छूट होती है उसको, उस पर किसी प्रकार का कोई टैक्स नहीं लगता। इवन जो बोनस मिलता है डेथ क्लेम में मिले या मैच्योरिटी पर बोनस मिले, उस पर भी किसी प्रकार का कोई टैक्स नहीं होता। अगर शॉर्ट एंड स्वीट कहूं तो इंश्योरेंस पॉलिसी लेने में आपको जितना भी मैच्योरिटी और डेथ पर पैसा मिलने वाला है भविष्य में, वो सारा का सारा टैक्स फ्री है। अब हम देखने जा रहे हैं राइडर्स क्या होते हैं और राइडर्स के बेनिफिट क्या होते हैं किसी भी प्लान में। ध्यान दें, इंश्योरेंस की दुनिया में राइडर्स का एक इंपॉर्टेंट रोल होता है और राइडर्स क्या होते हैं, जो आपकी मेन पॉलिसी होती है, जो बेस पॉलिसी होती है, जो बेस प्लान होता है, उसमें एडिशनल प्रीमियम के साथ एडिशनल बेनिफिट देते हैं। एक सिंपल से उदाहरण से मैं आपको इसको समझा देता हूं पहले, फिर हम इसको समझने के लिए आगे चलेंगे। मान लीजिए कोई भी प्लान लिया आपने, कोई भी प्लान, और मान लीजिए वो लिया आपने 10 लाख का, ठीक है, कोई भी इंश्योरेंस प्लान लिया कहीं से भी LIC का, ठीक है, और वो लिया प्लान आपने 10 लाख का, इसे हम कहेंगे बेस प्लान। ये क्या है?
बेस प्लान, ठीक है। अगर इस केस में अगर आपकी डेथ होती है तो आपको क्या मिलेगा, दस लाख रुपया बीमा का, ठीक है, प्लस बोनस मिलेगा आपको, हम सभी जानते हैं बोनस मिलेगा, ठीक है। डेथ और मेच्योरिटी पे एक तरह से यूं समझ लो, मेच्योरिटी हो या डेथ हो, दोनों ही केस में आपको क्या मिलेगा, दस लाख का जो बीमा आपने लिया वो प्लस उसके साथ बोनस की राशि ये दी जाएगी। लेकिन अगर इसके साथ आप कोई राइडर ले लेते हैं, मान लीजिए कोई भी राइडर ले लिया आपने, एक्सीडेंट का राइडर ले लिया, ठीक है, और एक्सीडेंट का राइडर ले लिया आपने दस लाख रुपए का, और ध्यान देना बेस प्लान लिया है कितने का, दस लाख रुपए का बीमा ले लिया और साथ में एक्सीडेंट राइडर और ले लिया दस लाख का। अब इस केस में क्या हो रहा है देखिए, यहां आपकी मृत्यु हो रही है एक्सीडेंट से तो भी दस लाख रुपए मिल रहा है, नेचुरल डेथ से हो रही है तो भी दस लाख रुपए मिल रहा है। लेकिन अगर एक्सीडेंट राइडर आपने अगर इंक्लूड कर लिया तो देखिए कैसे गणित बैठेगी। अब देखिए तो बेस प्लान में मान लीजिए आपने क्या लिया, डेथ राइडर, ये राइडर एक्सीडेंट वाला ले लिया, नॉर्मल डेथ होती है नेचुरल डेथ तो तो आपको दस लाख ही मिलेंगे, दस लाख प्लस बोनस, किसमें, नेचुरल डेथ में। नेचुरल डेथ हो या नॉर्मल डेथ हो तो उस केस में राइडर का बेनिफिट खत्म हो जाता है, दस लाख ही मिलेंगे क्योंकि ये एक्सीडेंटल राइडर है। लेकिन अगर आपकी डेथ एक्सीडेंट के कारण होती है, एक्सीडेंट के कारण अगर डेथ होती है आपकी, तो उस केस में क्या मिलेगा, दस लाख तो आपको आपका मेन ये मिलेगा, कौन सा, बेस प्लान के दस lakh plus bonus, दस लाख प्लस बोनस ये तो मिलेगा आपको बेस प्लान का, प्लस जो राइडर आपने एक्सीडेंट वाला जोड़ा है इसमें कि ये राइडर क्या है, एक्सीडेंट राइडर, राइडर क्या है कि एक्सीडेंट हो जाए तो मुझे इतना पैसा मिल जाए, और तो ये दस लाख और प्लस बोनस, ठीक है। तो इस तरह से आपको एक तरह से बीस लाख प्लस बोनस की राशि मिलेगी। अब खास बात जानते हैं क्या होता है कि ये जो राइडर होते हैं बहुत लो प्रीमियम पर आपको मिलते हैं, इतनी कम कीमत पर मिलते हैं कि आप खुद भी उसको चौंक जाएंगे। अभी मैं आपको बताऊंगा जब। बस इनका एक ही नुकसान है कि जैसे एक्सीडेंट राइडर लिया तो ये नॉर्मल डेथ में काम नहीं करेगा, ये किस में काम करेगा, केवल एक्सीडेंट में ही काम। दूसरा नुकसान क्या है कि मेच्योरिटी पर आपको कुछ भी नहीं मिलने वाला। यहां तो मेच्योरिटी पर आपको दस लाख रुपए प्लस बोनस मिलेगा बेस प्लान में, लेकिन जो राइडर एक्सीडेंट लिया है, एक्सीडेंट राइडर लिया है, उसका पैसा डूब जाएगा आपको जितना भी आपने प्रीमियम चुकाया है, क्योंकि एक्सीडेंट हुआ नहीं, डेथ हुई नहीं, तो आप जी गए, तो इसलिए वो सारा पैसा आपका डूब जाएगा, बाकी का आपको बेस प्लान का सारा पैसा मिल जाएगा। तो किसी भी राइडर की विशेषता क्या होती है, वो एड ऑन होता है। जैसे हम अपने सॉफ्टवेयर एड ऑन करते हैं कंप्यूटर में इनमें, तो हमारा जो मूल सॉफ्टवेयर होता है उसमें एडिशनल बेनिफिट मिलता है हमको। तो ये राइडर्स भी क्या होते हैं, एडिशनल बेनिफिट देते हैं, और ये हमें जरूर लेने चाहिए क्योंकि पॉलिसी की जो रकम होती है वो अचानक से बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, और सबसे बड़ी बात उसके लिए प्रीमियम हमको बहुत कम देना पड़ता है।
तो अब हम लौटते हैं अपने टॉपिक पे। तो देखिए LIC के टोटल छह राइडर है। कितने राइडर है? छह राइडर। अब मैं सभी राइडर्स की सारी डिटेल, सारी बारीकियां, सारी कंप्लीट उदाहरण सहित आपको जानकारी देने जा रहा हूं, ठीक है। अब इन छह राइडो, राइडर्स में से कौन सा राइडर किस पॉलिसी में लागू है वो मेरा पॉलिसी का आप वीडियो देखेंगे तो उसमें ये सब कुछ देखने को मिल जाएगा। जैसे अभी हमने देखा कि किसी भी पॉलिसी में सारे राइडर्स मिलना संभव नहीं है, तो वो उस पॉलिसी पे डिपेंड करता है कि इन छह राइडर्स में से आप कौन सा राइडर उस पॉलिसी में ले सकते हैं। तो अब देख लेते हैं हम, सबसे पहला राइडर है हमारा LIC accident benefit rider. तो ये क्या है देखिए, पहली इसकी, इसकी नियम शर्तें सब कुछ यही है। अब जो मैं दिखाने जा रहा हूं यही इसके नियम है, यही इसके शर्तें हैं, यही इसके बेनिफिट्स है। मिनिमम सम अश्योर्ड, आप अगर एक्सीडेंट बेनिफिट राइडर लेना चाहते हैं एड ऑन के रूप में तो आप कम से कम आपको बीस हजार रुपए का लेना पड़ेगा ये LIC accident benefit rider. और मैक्सिमम सम अश्योर्ड कितना है? हंड्रेड लैक्स रुपीज। अगर आप एक्सीडेंट बेनिफिट राइडर लेना चाहते हैं तो कम से कम बीस हजार का ले सकते हैं और मैक्सिमम सौ लाख का यानी कि एक करोड़ का ले सकते हैं। Excluding LIC Jeevan Shiromani plan. Jeevan Shiromani plan को छोड़कर आप एक करोड़ तक का मैक्सिमम सम अश्योर्ड या क्या ले सकते हैं, एडिशनल बेनिफिट। ध्यान देना ये राइडर का सम अश्योर्ड है, ये बेस प्लान का सम अश्योर्ड नहीं है। बेस प्लान का सम अश्योर्ड या पॉलिसी का सम अश्योर्ड तो अलग हो सकता है और ये अलग हो सकता है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। मान लीजिए आपने कोई यो-, कोई प्लान लिया, उसमें आपने दस लाख का लिया सम अश्योर्ड यानी कि बीमा राशि दस लाख रुपए का आपने बीमा करवाया, लेकिन यहाँ जरूरी नहीं है कि आप दस लाख का ही लें, यहाँ आप एक लाख का भी ले सकते हैं, बीस हजार का भी ले सकते हैं, पचास हजार का भी ले सकते हैं, वो आपकी इच्छा पर निर्भर है। राइडर कंप्लीटली आपकी इच्छा पर डिपेंड करता है कि आप कितने का ले रहे हैं, और राइडर का और जो आपका बेस प्लान है उसका डायरेक्ट कोई संबंध नहीं होता है। लेकिन जो भी दुर्घटना होती है या भी जो भी राइडर के बेनिफिट होते हैं वो बेस प्लान से संबंध होकर ही आपको फिर मिलते हैं। तीसरा है मिनिमम एज एट एंट्री। अगर ये राइडर लेना चाहते हैं एक्सीडेंट बेनिफिट राइडर तो आपकी उम्र कम से कम अट्ठारह वर्ष की होनी चाहिए और इस राइडर को आप पॉलिसी स्टार्ट होने के टाइम पे भी ले सकते हैं और पॉलिसी के दौरान भी ले सकते हैं। चौथा है मैक्सिमम एज एट एंट्री। इस राइडर को लेने के लिए आपकी उम्र पैंसठ वर्ष से ज्यादा की नहीं होनी चाहिए। पांचवा है एक्सीडेंट बेनिफिट राइडर प्रॉफिट क्या है, ओनली आफ्टर डेथ। ध्यान देना एक्सीडेंट बेनिफिट राइडर जो है उसका लाभ केवल आपको डेथ के बाद मिलेगा। अगर आप सोचें कि मेरा एक्सीडेंट हो गया और अब जितना पैसा खर्च हो रहा है मेरे इलाज में वो पैसा यहां से मिल जाएगा, नहीं, ये कोई मेडिक्लेम पॉलिसी नहीं है, ठीक है। तो यहां आपको मेडिकल का पैसा नहीं मिलता। एक्सीडेंट के बाद अगर डेथ हो जाती है तो केवल डेथ के केस में आपको इस राइडर का प्रॉफिट मिलेगा, बेनिफिट मिलेगा। छठा maturity benefit, no maturity बेनिफिट। अगर आपने इसमें मान लीजिए एक करोड़ का एक्सीडेंट बेनिफिट राइडर लिया है तो मृत्यु होने पर आपको एक करोड़ रुपए मिलेगा। अगर मृत्यु नहीं होती है तो आपको कोई भी पैसा इस राइडर का वापस नहीं दिया जाएगा। मैं फिर से कह रहा हूं, पॉलिसी का सारा पैसा मिलेगा लेकिन इस राइडर का पैसा नहीं मिलेगा मैच्योरिटी के केस में। फिर आगे देखते हैं तो देखिए seven number, policy coverage term, earlier age maximum seventy years और मैच्योरिटी ऑफ द पॉलिसी. इस पॉलिसी का जो कवरेज टर्म होगा वो क्या होगा, या तो आपकी उम्र अधिकतम सत्तर वर्ष हो या मैच्योरिटी ऑफ द पॉलिसी. मान लो मैच्योरिटी ऑफ द पॉलिसी पचास वर्ष ही है तो आपको पचास वर्ष तक ही पॉलिसी का कवरेज मिलेगा। या पॉलिसी का मान लीजिए मैच्योरिटी पीरियड है मान लीजिए पच्चीस साल ही, तो 25 साल तक ही आपको कवरेज मिलेगा। जितने की, जितने टाइम तक की पॉलिसी होगी या तो उस टाइम तक या 70 वर्ष की एज तक, दोनों में से जो भी पहले हो वहां तक आपको इस राइडर के द्वारा कवरेज मिल जाएगा। आठवां है पेड अप वैल्यू। हमने देख ली पेड अप वैल्यू क्या होती है, लेकिन इस राइडर की कोई भी पेड अप वैल्यू नहीं बनेगी। ठीक है, अगर आपने इसका प्रीमियम नहीं चुकाया तो आपका पैसा डूब जाएगा, कोई पेड अप वैल्यू नहीं बनेगी। सरेंडर वैल्यू भी कोई नहीं बनेगी इस राइडर की। राइडर की बात कर रहा हूं अब मैं, ध्यान रखना। दसवां है premium payment mode, same as base plan. Premium कैसे चुकाएंगे, जैसे आप बेस प्लान में चुका रहे थे, ईयरली चुका रहे थे तो यहाँ पे भी ईयरली चुकाना पड़ेगा। वहां मंथली चुका रहे थे बेस प्लान में, मेन पॉलिसी में, तो यहाँ पे भी आपको मंथली चुकाना पड़ेगा। जैसा वहां चूज किया है वैसा यहाँ चूज करना होगा। Eleven number premium rate yearly. इस प्लान की, इस एक्सीडेंट वाले प्लान की कितनी है प्रीमियम रेट, आपको 0.05% प्रीमियम चुकाना पड़ेगा इस राइडर को लेने के, ठीक है। और अगर पुलिस ड्यूटी है, किसी भी प्रकार की पुलिस ड्यूटी में है आपको, तो 0.1% आपको प्रीमियम चुकाना पड़ेगा। अब देखिए ये राइडर कितना सस्ता है, मैं आपको बता दूं। Example, one lakh rupees L I C accident benefit rider can be purchased at fifty rupees yearly payment. अगर आपको एक लाख का एक्सीडेंट का बेनिफिट चाहिए और ये राइडर लेना चाहते हैं आप, L I C accident benefit rider एक लाख रुपए का, मात्र एक साल का पचास रुपए चुकाना होगा। तो इसका मतलब है मंथली कितना कम हो गया आप सोच सकते हैं। एक साल के मात्र पचास रुपए में आपको एक लाख रुपए का एक्सीडेंट का इंश्योरेंस मिल रहा है, बेनिफिट मिल रहा है। ये है राइडर की ताकत। मैं फिर से कह रहा हूं, ये पचास रुपए आपको एक साल में चुकाना है या हर छह महीने में चुकाना है या मंथली करके चुकाना है, ये डिपेंड करता है कि आपने पॉलिसी का प्लान कैसे लिया हुआ है। अगर मंथली चुकाते हैं तो इस पचास में बारह का भाग लगा के हर मंथ में जो पैसा बनता है वो बन जाएगा, और छह महीने में चुकाते हैं तो इसका आधा कर देना, और ईयरली चुकाते हैं तो ये पूरा का पूरा। तो ये वाला, ये ओरिजिनल एग्जाम्पल लिया है मैंने, ठीक है। तो एक लाख का L I C accident benefit rider अगर आपको परचेज करना हो तो केवल पचास रुपए खर्च करके आप साल के ले सकते हैं। फिर आगे है अब दूसरा rider, L I C linked accidental death benefit rider. इसमें क्या है देखिए, इसका मिनिमम सम अश्योर्ड है दस हजार रुपए।
ये वाला जो है linked accidental death benefit rider, ये आप कम से कम दस हजार रुपए का ले सकते हैं, मैक्सिमम सौ लाख रुपए का यानी कि एक करोड़ का ले सकते हैं। ध्यान देना, जीवन शिरोमणि प्लान को छोड़ते हुए उसमें ये लागू नहीं है। तीसरा है मिनिमम एज एट एंट्री। आप अगर इस ले, इसको लेना चाहते हैं, इस राइडर को, linked accidental death benefit rider को, तो आपकी मिनिमम एज कितनी होनी चाहिए? अट्ठारह वर्ष। ये पॉलिसी के स्टार्ट होते हुए भी लिया जा सकता है ये प्लान, और पॉलिसी के दौरान मान लीजिए आपने कोई पॉलिसी लेने वाले हैं तो आप पॉलिसी स्टार्ट होने के साथ भी इस राइडर को ले सकते हैं, और अगर पहले से पॉलिसी ले रखी है तब भी इस प्लान को ले सकते हैं, राइडर को ले सकते हैं। चौथा है maximum age at entry 65 years, पैंसठ वर्ष की उम्र से अधिक का व्यक्ति ये राइडर नहीं ले सकता। पांचवा है एक्सीडेंट बेनिफिट राइडर प्रॉफिट क्या है? ओनली आफ्टर डेथ। मैं फिर से कह रहा हूं, linked accidental death benefit rider का फायदा तभी मिलेगा जब आपकी डेथ होगी। यहाँ कोई मेडिकल का पैसा आपको नहीं दिया जाता कि आपके एक्सीडेंट हो गया और मेडिकल का जो पैसा है वो दिया जाएगा। यहाँ किसी प्रकार का वो बेनिफिट नहीं मिल रहा है, या आप मान लीजिए डिसेबल हो गए तो पैसा दिया जाएगा नहीं। एक्सीडेंट के बाद जब डेथ होगी तभी आपके नॉमिनी को ये इसका बेनिफिट दिया जाएगा। मान लीजिए एक करोड़ का आपने linked accidental death benefit rider लिया है तो पॉलिसी का तो सारा पैसा मिलेगा ही। फिर से कह रहा हूं, पॉलिसी का सारा पैसा मिलेगा, वो पॉलिसी है, वो अलग चीज है। राइडर के बेनिफिट क्या है कि अगर एक करोड़ का राइडर ले लिया आपने तो एक करोड़ रुपए एक्सीडेंट से मृत्यु के केस में मिलेंगे, और किसी केस में अगर मृत्यु होती है तो वो पैसा नहीं मिलेगा, लेकिन एक्सीडेंट से मृत्यु होती है तो वो पैसा मिल जाएगा। छठा है maturity benefit, no maturity benefit. इस राइडर में भी मैच्योरिटी पर आपको कोई भी पैसा नहीं मिलने वाला। अगर डेथ से मृत्यु हो जाती है तो ही फायदा है, वरना अगर आप मैच्योरिटी हो जाते हैं तो आपका जीवन आपको मुबारक और आपको इस राइडर का पैसा नहीं मिलेगा, पॉलिसी का पैसा जरूर मिलेगा। ये ध्यान रखना, बार बार बोल रहा हूं मैं, कंफ्यूज मत हो जाना। राइडर एक अलग चीज है और जो पॉलिसी है वो एक अलग चीज है। सेवंथ नंबर है पॉलिसी कवरेज टर्म। तो पॉलिसी कवरेज टर्म देख लें से देख लेते हैं इस राइडर में। अर्लियर एज मैक्सिमम 70 इयर्स और मैच्योरिटी ऑफ द पॉलिसी, या तो पॉलिसी की मैच्योरिटी पहले हो जाए या आपकी एज 70 इयर्स पहले हो जाए, दोनों में से जो भी पहले हो जाएगा वहां तक ये राइडर आपको कवरेज देता है एक्सीडेंट का। एट्थ नंबर है paid up value, not acquire any paid up value. इसकी कोई पेड अप वैल्यू नहीं होगी। अगर आपने इस राइडर का प्रीमियम नहीं चुकाया तो इसकी कोई पेड अप वैल्यू आपको नहीं मिलेगी और ना ही कोई सरेंडर वैल्यू आपको इस राइडर की मिलने वाली है। पॉलिसी की मिलेगी अगर पॉलिसी में है तो, पेड अप वैल्यू पॉलिसी की है तो मिलेगी, लेकिन राइडर की नहीं मिलेगी। दसवां number premium payment mode same as base plan. जो आपने पॉलिसी में जिस तरह से पेमेंट कर रहे हैं, ईयरली, मास, मंथली, हाफ ईयरली जैसे भी कर रहे हैं, वैसा ही आपको इस राइडर का भी पेमेंट करना पड़ेगा। Eleventh number premium rate yearly 0.04% of rider sum assured. देखिए कितना कम है पेमेंट, 0.04% है इस राइडर का।
sum assured amount. या जो any type of police duty है, किसी भी प्रकार की कोई भी पुलिस ड्यूटी हो, उसमें 0.08% प्रीमियम चुकाना पड़ेगा। तो इसको एग्जांपल से समझते हैं। Rupees one lakh LIC linked accidental death benefit rider can be purchased at forty rupees yearly payment. अगर आपको एक लाख रुपए का LIC linked accidental death benefit rider purchase करना है तो मात्र आपको साल भर में चालीस रुपए ही खर्च करने हैं और चालीस रुपए में आपको एक लाख रुपए का बीमा एक्स्ट्रा मिल जाएगा एक्सीडेंट के केस में। तो आपने देखा, फिर से मैं चीज क्लियर कर रहा हूं कि पॉलिसी का जो पैसा है वो अलग है। अगर दस लाख की पॉलिसी ली है और अगर नेचुरल डेथ हो गई तो आपको नेचुरल डेथ हो गई, मान लीजिए नेचुरल डेथ हो गई आपकी, तो आपको दस लाख रुपए मिलेंगे, ठीक है। और अगर एक्सीडेंटल डेथ हो गई तब भी दस लाख रुपए ही मिलेंगे, दस लाख प्लस बोनस ये मिलेगा, ठीक है। कोई भी पॉलिसी हो, जितने रुपए की पॉलिसी ली है, नेचुरल डेथ हो या एक्सीडेंटल डेथ हो, दोनों ही केस में आपको दस लाख प्लस बोनस जो भी है रेट मिल जाएगी, एक तरह से कल्पना के लिए मान लेते हैं। जबकि अगर राइडर ले लेते हैं एक्सीडेंटल राइडर और फिर अगर नेचुरल डेथ होती है तब तो यही पैसा मिलेगा, नेचुरल डेथ में तो यही पैसा मिलेगा, लेकिन एक्सीडेंट वाला अगर राइडर लिया और एक्सीडेंट के कारण मौत हो गई तो पॉलिसी का सारा पैसा, जो पॉलिसी का पैसा है वो सारा पहला पैसा प्लस इस एक्सीडेंटल राइडर का और सारा पैसा ये भी मिलेगा, यानी कि ये हमारा एक्सीडेंटल राइडर का पैसा हो गया, तो यानी कि डबल बेनिफिट। तो मान लो ये दस लाख प्लस ये दस लाख, तो एक तरह से बीस लाख रुपए आपको बीमा के मिलेंगे और साथ में बोनस मिलेगा वो जो अलग, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, अब हम देख रहे हैं तीसरे नंबर का rider, L I C accidental death and disability benefit rider. सबसे अच्छा राइडर यही है, ध्यान देना, सबसे बेस्ट राइडर यही होने जा रहा है। क्यों है, अभी इसकी चर्चा मैं करता हूं। सबसे पहले बता दूं, ये LIC का जो accident death and disability benefit rider है, ये दो राइडर से मिलकर बना है एक तरह से। इसमें आपको एक्सीडेंट के कारण जब डेथ हो जाए तो उस केस में भी आपको पैसा मिलेगा इस राइडर से, और अगर एक्सीडेंट के कारण डिसेबिलिटी हो जाए तो भी आपको पैसा मिलेगा, ठीक है ना। तो ये सबसे अच्छा राइडर मानता हूं मेरे हिसाब से, बाकी आपकी इच्छा आप भी देख लें। नंबर वन, इसकी शर्तें क्या है? मिनिमम सम अश्योर्ड टेन थाउजेंड। इस राइडर को लेने के लिए आपको कम से कम दस हजार रुपए का ले सकते हैं ये राइडर, यानी कि दस हजार रुपए के बीमे का ये राइडर ले सकते हैं। मैक्सिमम सम अश्योर्ड हंड्रेड लाख, आप इस राइडर को लेना चाहते हैं तो दस हजार रुपए का सम अश्योर्ड या एक करोड़ के सम अश्योर्ड के साथ इसको ले सकते हैं, LIC जीवन शिरोमणि प्लान को छोड़कर। नंबर तीन, मिनिमम एज एट एंट्री अट्ठारह वर्ष है। इस राइडर को लेने के लिए आपकी कम से कम उम्र कितनी होनी चाहिए? Eighteen years. At the time of policy and during the policy, आप इसे पॉलिसी प्रारंभ होने के टाइम पे भी ले सकते हैं और पॉलिसी चालू हो गई है तो उस दौरान भी ले सकते हैं, लेकिन at least five year premium payment term of base policy remains, लेकिन पॉलिसी के कम से कम पांच साल बाकी होने चाहिए तभी आप इसे ले सकते हो। ध्यान देना, पॉलिसी स्टार्ट होते ही इसे ले सकते हो, पॉलिसी चालू हो गई है उसके दौरान भी ले सकते हो, लेकिन पॉलिसी के दौरान तभी ले पाओगे जब कम से कम पांच साल बाकी हो पॉलिसी खत्म होने के, ठीक है, पॉलिसी प्रीमियम भरने के पांच साल बाकी हो। चौथा नंबर का है maximum age at entry seventy years, सत्तर साल से ज्यादा का व्यक्ति इस राइडर को नहीं ले सकता है। पांचवा accidental death benefit sum assured, जैसे कि मैंने बताया एक्सीडेंट के कारण अगर डेथ हो गई है तो आपको जितना का सम अश्योर्ड आपने राइडर का लिया है वो सारा मिल जाएगा। मान लीजिए आपने एक करोड़ का ये सम अश्योर्ड लिया है या दस एक करोड़ का लिया है ये राइडर, मान लीजिए एक करोड़ का राइडर लिया सम अश्योर्ड, बीमा राशि कितनी है इस राइडर की, एक करोड़ बीमा। तो अगर एक्सीडेंट के कारण डेथ हो जाती है तो आपको पूरा का पूरा एक करोड़ रुपया मिल जाएगा इस राइडर से। फिर आगे देखते हैं छठा point, maturity benefit, no maturity benefit. इस राइडर में भी किसी प्रकार का कोई मैच्योरिटी बेनिफिट नहीं दिया गया है। सातवां, policy coverage term, earlier age maximum seventy years और मैच्योरिटी ऑफ द पॉलिसी, या तो पॉलिसी की मैच्योरिटी पीरियड खत्म हो जाए या आपकी उम्र सत्तर वर्ष हो जाए, इन दोनों में से जो भी पहले हो जाएगी वहां तक ही ये राइडर काम करेगा, उसके बाद ये राइडर काम नहीं करेगा। एट्थ नंबर का पॉइंट, पेड अप वैल्यू। इस राइडर में कोई पेड अप वैल्यू नहीं है, अगर आप प्रीमियम नहीं चुकाते हैं तो आपको कोई पेड अप वैल्यू नहीं मिलेगी और सरेंडर वैल्यू भी नहीं मिलेगी। नंबर दस, premium payment mode same as base plan. जो भी प्रीमियम पेमेंट आप अपने बेस प्लान में करते हैं, मेन पॉलिसी में करते हैं, वही राइडर में भी उसी तरह से पेमेंट करनी पड़ेगी, उसी को जोड़कर। इलेवेंथ में प्रीमियम रेट ईयरली, देखो zero point one percent of rider sum assured, जितने भी राइडर, जितने का राइडर आप लेंगे उसका 0.1% आपको प्रीमियम चुकाना होगा। ध्यान देना, जितने भी राइडर मैं बता रहा हूं उन राइडर की पेमेंट किस आधार पर तय हो रही है कि राइडर का सम अश्योर्ड आपने कितने का लिया है उसके आधार पर हम ये प्रीमियम बता रहे हैं। ये बेसिक सम अश्योर्ड नहीं है। बेसिक सम अश्योर्ड क्या होता है, जो मेन पॉलिसी होती है उसके सम अश्योर्ड को हम बेसिक सम अश्योर्ड कहते हैं, जबकि राइडर सम अश्योर्ड क्या होता है, अलग-अलग राइडर के अलग-अलग सम अश्योर्ड हो सकते हैं और आप एक से ज्यादा राइडर भी ले सकते हैं। तो इस राइडर में जो अभी हम देख रहे हैं accidental death and disability rider है, इसमें क्या बेनिफिट है, इसमें 0.1% के प्रीमियम पर आप ये राइडर ले सकते हैं। और अगर आप किसी पुलिस डिपार्टमेंट में हैं, किसी भी प्रकार का कोई भी पुलिस डिपार्टमेंट हो, पुलिस से संबंधित ड्यूटी हो, उसमें 0.15% का प्रीमियम आपको चुकाना होगा। Example, rupees one lakh L I C linked accidental death and disability benefit rider can be purchased at hundred rupees yearly payment. अगर आप इस राइडर को खरीदना चाहते हैं तो आपको सौ रुपए सालाना खर्च करने पड़ेंगे। एक लाख रुपए का अगर आप ये राइडर लेना चाहते हैं तो मात्र सौ रुपए में, और अगर दस लाख रुपए का ये राइडर लेना चाहते हैं तो मात्र एक हजार रुपए प्रति वर्ष, ध्यान रखना एक साल का एक हजार रुपए में आपको ये राइडर मिल जाएगा। तो सोचिए आप ही, दस लाख रुपए की इंश्योरेंस आपका कवर हो जाएगा, एक्सीडेंट का भी और डिसेबिलिटी का।
और कितने रुपए देने पड़ेंगे मात्र? दस लाख रुपए के लिए एक हजार रुपए और एक लाख रुपए के लिए मात्र सौ रुपए में ये राइडर एक्स्ट्रा मिल जाएगा। फिर आगे देखते हैं इसी में twelve number point, in case of disability. अब हम इस राइडर में अगर डिसेबिलिटी हो जाती है तो हमें क्या बेनिफिट मिलता है उसका समझाने जा रहा हूं, अच्छी तरह समझ लेना। ये डिसेबिलिटी का केस है। मैंने डेथ का केस तो बता ही दिया कि एक्सीडेंट के कारण डेथ हुई तो कितना पैसा मिलेगा, मैंने बता दिया आपको, पूरा का पूरा सम अश्योर्ड मिल जाएगा। लेकिन अगर डिसेबिलिटी हुई तो कितना पैसा मिलेगा, तो देखिए case one, if rider sum assured and basic sum assured of base plan are equal. ध्यान देना, राइडर सम अश्योर्ड और basic sum assured of base plan दोनों इक्वल है। कि राइडर सम अश्योर्ड भी आपने मान लीजिए एक लाख बारह लाख का लिया, ठीक है, और बेसिक जो प्लान, प्लान था आपकी मेन जो पॉलिसी है उसका भी सम अश्योरेंस बारह लाख का है। Then the payment of future premium of both rider and base plan shall be waived. तो ऐसे केस में जितना भी अगर आपकी डिसेबिलिटी हो जाती है किसी भी टाइम पे, तो उसके बाद के जितने भी फ्यूचर प्रीमियम है वो सारे के सारे माफ कर दिए जाएंगे, राइडर के भी माफ हो जाएंगे और आपकी मेन जो पॉलिसी है उसके भी माफ हो जाएंगे। यानी कि अगर एक्सीडेंट के कारण अगर आपकी डिसेबिलिटी हो गई तो आने वाले वर्षों में जितना भी प्रीमियम है, राइडर का प्रीमियम हो चाहे आपके मेन पॉलिसी का प्रीमियम हो, वो सारा का सारा माफ कर दिया जाएगा। कब? जब राइडर सम अश्योर्ड और बेसिक सम अश्योर्ड दोनों सेम हो। जैसे एग्जाम्पल देख लेते हैं, पॉलिसी वन है, बेसिक सम अश्योर्ड आपने लिया मान लीजिए मेन पॉलिसी जिसका बेसिक सम अश्योर्ड लिया आपने बारह लाख रुपए का बीमा लिया और राइडर का भी बीमा आपने ले लिया बारह लाख रुपए। तो अब इसका देखिए बारह लाख बारह लाख है, इस केस में आपको कोई पेमेंट नहीं करनी पड़ेगी प्रीमियम्स की, पहली बात। दूसरी बात, आपको कितना मिलेगा, ये तो हो गई कि आपको किसी प्रकार का कोई प्रीमियम आने वाले वर्षों में अब नहीं चुकाना है, क्योंकि बेसिक सम अश्योर्ड राशि और राइडर सम अश्योर्ड राशि दोनों बराबर है, इसलिए आपको कोई प्रीमियम आने वाले वर्षों में फ्यूचर में नहीं भरना है। लेकिन आपको मिलेगा कितना, डिसेबल हो गए तो आपको भी तो पैसे की जरूरत होगी, तो आपको कितना मिलेगा, उसके लिए ये सूत्र है, monthly payment is equal to rider sum assured divided by twelve months into ten years. तो देख लीजिए इस केस में राइडर सम अश्योर्ड कितना है, बारह लाख, तो मैंने यहाँ बारह लाख लिख दिया। Twelve months into ten year को गुणा किया तो बारह मंथ को अगर दस साल से गुणा करें तो एक सौ बीस महीने हो गए, और बारह लाख में जब एक सौ बीस महीने का भाग दिया तो टेन थाउजेंड आया, यानी कि ten thousand per month for next ten years. ध्यान देना, LIC आपको एक्सीडेंट के कारण अगर डिसेबल हो गए तो आपको दस हजार रुपए प्रति माह अगले दस साल तक देगी इस केस में पहले वाले एग्जाम्पल में। क्लियर है? और future premiums of both rider and base plan shall be waived. मैं फिर से कह रहा हूं, जितने भी फ्यूचर प्रीमियम होंगे भले राइडर के हों या बेस प्लान के, वो सारे माफ कर दिए जाएंगे। सारा तो प्रीमियम माफ हो जाएगा और साथ में आपको दस हजार रुपए की प्रति माह एक तरह से पैसा भी मिलेगा अगले दस साल तक। एग्जाम्पल अगर हम ये लेते हैं तो। अब दूसरा केस देखते हैं इसी का। तो दूसरा केस क्या कर रहा है, case number two, if basic sum assured exceed the rider sum assured shall continue to be paid. अगर आपका बेसिक सम अश्योर्ड ज्यादा है राइडर के सम अश्योर्ड से, तो जो रिमेनिंग अमाउंट होगा ना वो आपको पे करना पड़ेगा, उसका प्रीमियम आपको पे करना पड़ेगा। कैसे देखिए, मान लीजिए example policy 2, basic sum assured है 20 लाख रुपए, ठीक है, लेकिन राइडर आपने लिया है मात्र 12 लाख रुपए का ही। जैसा कि मैं पहले ही कह चुका हूं, आपका पॉलिसी आप कितने की लेते हो वो एक अलग है, राइडर कितने का लेते हो वो भी अलग हो सकता है, दोनों अलग अलग हो सकते हैं, सेम भी हो सकते हैं। इस केस में हमने देखा कि हमने मेन पॉलिसी जो ली है उसका बीमा राशि कितना है 20 लाख का, और राइडर की बीमा राशि कितनी है 12 लाख। तो ऐसे केस में पहले तो हमको ये देख लेते हैं हमको मंथली पेमेंट कितना मिलेगा। ध्यान देना, एक्सीडेंट के कारण जब आप विकलांग होंगे, डिसेबल होंगे, तब ये पेमेंट मिलेगी। मंथली पेमेंट कितनी मिलेगी, rider sum assured divided by 12 months into 10 years. तो यहाँ 12 लाख हमारा कितना है, राइडर सम अश्योर्ड कितना है 12 लाख, तो 12 लाख डिवाइडेड बाय बारह म-, 12 मंथ्स इंटू 10 ईयर्स, तो is equal to कितना आया 10,000 per month for next 10 years. तो यहाँ हमको अगले 10 साल तक, कितने साल तक, अगले 10 साल तक हमें 10,000 रुपए के हिसाब से ये पेमेंट मिलती रहेगी मासिक, ठीक है ना, ये क्लियर हो गया। फिर है future premiums of both rider and base plan shall be waived. जितना भी फ्यूचर प्रीमियम है और बेस प्लान का जितना भी फ्यूचर प्रीमियम है, चाहे से राइडर का हो या बेस प्लान का, वो माफ हो जाएगा कितने तक, 12 लाख तक का। 12 लाख तक का हमारा राइडर था, इसलिए 12 लाख रुपए तक के बेसिक सम अश्योर्ड का भी प्रीमियम और सम राइडर का तो सारा माफ हो गई, राइडर का सारा माफ हो जाएगा इस केस में। बस बेसिक सम अश्योर्ड जो अमाउंट है ना उसका 12 लाख तक का तो प्रीमियम माफ हो जाएगा, और बाकी का जो बचा remaining premium of basic sum assured 20 lakh minus 12 lakh, 8 lakh rupees, 8 lakh rupees तो will be paid. तो 8 लाख रुपीस का जो प्रीमियम होगा वो हमको पे करना ही पड़ेगा, उसका ऑप्शन नहीं है। तो जितने का राइडर लिया है वो तो उतने का माफ हो जाएगा, और जो बाकी का रा-, बचेगा पैसा उसका हमको चुकाना पड़ेगा। इसीलिए हम कहते हैं कि जब भी आप जितने की आप पॉलिसी ले रहे हैं उतने का ही राइडर लें, तभी आपको सबसे ज्यादा फायदा होता है। तो आपने देखा इस राइडर का कितना जबरदस्त फायदा होता है, इसलिए ये राइडर सबसे बेस्ट है, क्योंकि एक्सीडेंट के कारण डेथ होगी तब भी ये फायदा देगा, और एक्सीडेंट के कारण अगर डिसेबिलिटी होती है तब भी इसमें हमको फायदा है, क्योंकि हमें एक मंथली पेमेंट मिलने लग जाती है। फिर आगे देखते हैं नंबर, आगे इसी का, इसी का पार्ट चल रहा है, ध्यान दें। ऑन डेथ और maturity before the expiry of the set period, इसी का देख रहे हैं हम, ध्यान रखना इन केस ऑफ डिसेबिलिटी में ही हम आगे देख रहे हैं इस राइडर का अंश। ऑन डेथ और maturity before the expiry of the set period of 10 years during which monthly instalment are to be paid, the disability benefit instalment will be paid in lump sum. मान लीजिए आपकी डिसेबिलिटी हो गई थी और आपको अगले 10 सालों तक मंथली पेमेंट देनी थी LIC के द्वारा, लेकिन उन 10 सालों के बीच में ही आपकी डेथ हो गई, तो जितना भी पेमेंट बाकी का बचा है वो सारा का सारा लमसम एक साथ आपके नॉमिनी को दे दिया जाएगा। फिर है disability must be within 180 days from the date of accident. ध्यान देना, एक्स डिसेबिलिटी का भी क्राइटेरिया है, अगर आपका एक्सीडेंट हुआ और उसके 180 दिन के अंदर अंदर आपकी डिसेबिलिटी हुई है, तभी ये राइडर काम आएगा। Unable to perform at least four of the following activities. ये छह एक्टिविटी है, अगर इन छह में से कोई भी चार एक्टिविटी आप कर नहीं पाते हैं या किसी और की मदद से करते हैं तो आपको डिसेबल मान लिया जाएगा। पहली एक्टिविटी है ड्रेसिंग, दूसरी है वॉशिंग, तीसरी है फीडिंग, चौथी है टॉयलेटिंग, पांचवी है मोबिलिटी और छठी है ट्रांसफरिंग। तो ये छह एक्टिविटीज में से अगर कोई भी चार एक्टिविटी ऐसी है जो आप परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं, किसी और की मदद लेनी पड़ रही है, तो आपको LIC क्या मानेगी, डिसेबल। तो इस केस में हमने फिर से मैं कह रहा हूं, इस राइडर का क्या बेनिफिट हो रहा है, इस राइडर के कितने बेनिफिट हो रहे हैं। देखो, सबसे पहले एक्सीडेंट के कारण आपकी डेथ हो जाए तो ये आपको पैसा मिलेगा। दूसरा, एक्सीडेंट के कारण अगर आप डिसेबल हो जाओ तो भी आपको पैसा मिलेगा। तीसरा बेनिफिट क्या है, एक्सीडेंट के कारण डेथ हो या डिसेबिलिटी, दोनों ही केस में आपके जितना भी प्रीमियम है, जितना भी आपका प्रीमियम है, चाहे से बेस प्लान का हो चाहे आपका राइडर का प्रीमियम हो, सब माफ हो जाएगा। यानी कि आपको चुकाना कुछ भी नहीं है फ्यूचर में, बल्कि फ्यूचर में आपको कुछ मिलेगा। तो ये है इस राइडर के फायदे। अब आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं आगे फोर्थ नंबर का rider, L I C new term assurance rider. अब ये चौथे नंबर का राइडर कौन सा है हमारा, न्यू टर्म अश्योरेंस राइडर। तो इसको क्लियर कर लेते हैं, इसकी शर्तें देख लेते हैं। पहला, minimum sum assured rupees one lakh. आप इस राइडर को एक लाख रुपए के बीमा पर परचेज कर सकते हैं। इस राइडर को अगर लेना चाहते हैं तो कम से कम एक लाख रुपए का बीमा आपको लेना होगा। ध्यान रखना, मैं राइडर की बात कर रहा हूं, फिर से कह रहा हूं, मैं पॉलिसी की बात नहीं कर रहा हूं। पॉलिसी कितने की ली है वो आपको पता है, राइडर कितने का लेना चाहते हैं, ऐड करना चाहते हैं, वो मैं अभी बता रहा हूं। नंबर दो, maximum sum assured twenty five lakh but less than और equal to the basic sum assured. आप मैक्सिमम कितने रुपए का राइडर ले सकते हैं, पच्चीस लाख तक का, लेकिन वो 25 लाख का तभी ले पाएंगे जब आपकी पॉलिसी भी 25 लाख तक की होगी। या तो आपकी पॉलिसी जितने की है, मान लीजिए आपने 10 लाख की पॉलिसी ली, तब आप ये न्यू टर्म अश्योरेंस राइडर 10 लाख से ज्यादा का नहीं ले पाएंगे। तो जितने की पॉलिसी है या तो उतने का या मैक्सिमम 25 लाख तक का आप राइडर ले सकते हैं। नंबर तीन, मिनिमम एज एट एंट्री। इसमें अगर आपको ये राइडर लेना है तो आपकी उम्र कम से कम 18 वर्ष होनी चाहिए। Start of the base policy not during the policy. और ये राइडर आपको पॉलिसी लेते समय ही लेना है, उसके बाद ये राइडर आपको नहीं मिलेगा। पॉलिसी लेने के बाद ये राइडर नहीं मिलेगा, पॉलिसी लोगे जब पहली बार तब ये राइडर आपको लेना पड़ेगा। नंबर चार, maximum age at entry sixty years है। आप इस राइडर को 60 वर्ष की उम्र तक ले सकते हैं। नंबर पांच, unfortunate death benefit sum assured. अगर इस राइडर को लेने के बाद अगर आपकी कोई अनफॉर्चुनेट डेथ हो जाती है, ध्यान रखना मैं एक्सीडेंट डेथ की बात नहीं कर रहा हूं, कोई भी नेचुरल डेथ या एक्सीडेंट डेथ हो जाती है तो आपको जितने का राइडर लिया है वो सारा का सारा पैसा मिल जाएगा। अगर 10 लाख का राइडर लिया है तो 10 लाख रुपए आपको मिल जाएंगे। नंबर छह, Maturity benefit, no maturity benefit, अभी तक किसी भी राइडर में कोई मेनु, मेनु, मैच्योरिटी बेनिफिट हमको नहीं दिखाई दिया है। राइडर के बेनिफिट केवल हमारे डेथ के केस में या कोई प्रॉब्लम होती है तभी मिलता है, मैच्योरिटी पे नहीं मिलता है। नंबर सात, पॉलिसी कवरेज टर्म कहना है, अर्लियर एज मैक्सिमम 75 इयर्स और मैच्योरिटी ऑफ द पॉलिसी. या तो आपकी मैच्योरिटी ऑफ द पॉलिसी आ जाए या आपकी मैक्सिमम एज 75 इयर्स हो जाए, दोनों में से जो भी पॉलिसी पहले होगा उतने साल तक का आप इस राइडर से कवरेज ले सकते हैं। मान लीजिए आपकी पॉलिसी तो है 50 साल तक की, जबकि यहाँ लिखा हुआ है 75 इयर्स, लेकिन आप 50 साल तक ही ले पाएंगे पॉलिसी कवरेज टर्म इस राइडर से। तो जितनी कि आपकी जितने समय तक आपकी पॉलिसी है या तो वो या मैक्सिमम 75 इयर्स तक इससे इस राइडर से आपको कवरेज मिलेगा। आठवां, पेड अप वैल्यू अभी तक किसी भी राइडर में दिखाई नहीं दी हमें, सरेंडर वैल्यू भी नहीं दिखाई दे रही है। नंबर दस, premium payment mode same as base plan चल रहा है। मैं रिपीट कर रहा हूं, जैसा आपने बेस प्लान में प्रीमियम चूज कर रखा है mode yearly, half yearly, monthly, वैसा ही आपको यहां पर भी पेमेंट करना पड़ेगा। Eleventh number, premium rate yearly, यहाँ रेट क्या है, 0.161% to 1.93% of rider sum assured. ध्यान देना, ये प्रीमियम रेट अलग-अलग हो सकती है, अलग-अलग एज ग्रुप के अनुसार और अलग-अलग जो आपने सम अश्योर्ड लिया है उसके अनुसार ये प्रीमियम रेट अलग-अलग हो सकती है। जो मिनिमम है वो है 0.161% और जो मैक्सिमम है वो है 1.93% इस राइडर की प्राइस। 12 नंबर है राइडर टर्म, मिनिमम 5 ईयर का राइडर आप ले सकते हैं। ये राइडर अगर आपको लेना है तो कम से कम 5 साल का तो लेना ही पड़ेगा ये राइडर, और मैक्सिमम 35 साल तक का ये राइडर आप ले सकते हैं। एग्जाम्पल देख लेते हैं, rupees one lakh L I C new term assurance rider can be purchased at one sixty one rupees to one nine three zero rupee yearly payment. अगर आप इस राइडर को लेना चाहते हैं तो कम से कम एक, एक सौ एक, इकसठ रुपए और मैक्सिमम आपको उन्नीस सौ तीस रुपए खर्च करने होंगे प्रति 1 लाख रुपए के इंश्योरेंस पे। अगर आप इस राइडर से 1 लाख रुपए का एक्स्ट्रा बीमा चाहते हैं तो कम से कम एक सौ इकसठ रुपए एक साल के और मैक्सिमम उन्नीस सौ तीस रुपए में मिल सकता है। ये 1930 क्यों है ज्यादा? क्योंकि जिसकी एज ज्यादा हो गई है उससे ये टर्म इंश्योरेंस में ज्यादा पैसा लिया जाता है और जिसकी एज कम है उससे कम लिया जाता है पैसा, इस कारण। फिर आगे बढ़ते हैं। नंबर 5, L I C new critical illness benefit rider. ये भी एक अच्छा राइडर है, क्रिटिकल इलनेस से संबंधित बेनिफिट राइडर है ये, एक अच्छा राइडर माना जाता है इसको क्योंकि बीमारी से संबंधित एक ही राइडर है ये LIC में, उसका यूज करना चाहिए हमें। ध्यान रखना ये मेडिकल पॉलिसी नहीं है, ये केवल इलनेस राइडर है जिसमें केवल लिमिटेड बीमारियों का ही इंश्योरेंस है, सारी बीमारियों का इंश्योरेंस इसमें नहीं है। Number 1, minimum sum assured 1 lakh रुपए। अगर आपको ये राइडर लेना है तो उसकी कीमत कम से कम 1 लाख रुपए का आप ये राइडर ले सकते हैं। 1 लाख रुपए का राइडर मतलब कि उसका बीमा राशि 1 लाख रुपए का होना चाहिए। मैक्सिमम सम अश्योर्ड कितना है? 25 लाख रुपीस।
आप इस राइडर को लेना चाहते हैं क्रिटिकल इलनेस वाले को तो 25 लाख तक का मैक्सिमम ये ले सकते हैं, बट लेस देन और equal to the basic sum assured. मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, जितना बेसिक आपका सम अश्योर्ड है, जो आपका बेसिक प्लान है, जो मूल पॉलिसी है, मेन पॉलिसी है, उससे ज़्यादा का ये राइडर नहीं ले सकते। Number three, minimum age at entry कितनी है? 18 इयर्स। आप 18 इयर्स की एज में ज़्यादा कम से कम जो इसकी एज रखी गई है वो 18 वर्ष है। 18 वर्ष या उससे ऊपर का जो व्यक्ति है वही इस राइडर को ले सकता है। Start of the base policy not during the policy. ये पॉलिसी स्टार्ट होते ही लेना पड़ता है इस राइडर को, पॉलिसी स्टार्ट होने के बाद इसको बीच में नहीं ले सकते। नंबर चार, maximum age at entry 65 years. इस राइडर को लेने के लिए आपकी अधिकतम उम्र कितनी होनी चाहिए? पैंसठ वर्ष। पांचवा नंबर, मैच्योरिटी बेनिफिट क्या है? नो मैच्योरिटी बेनिफिट। किसी भी राइडर में अभी तक मैच्योरिटी बेनिफिट नहीं दिया गया है। नंबर आगे नेक्स्ट हमारा देखते हैं छह, policy coverage term earlier age maximum 75 years और मैच्योरिटी ऑफ द पॉलिसी. इस जो राइडर की है वो पॉलिसी कवरेज टर्म क्या है? या तो आपकी पॉलिसी का पीरियड हो जाए या आपकी एज मैक्सिमम 75 इयर्स हो जाए, दोनों में से जो भी पहला हो वहां तक ही आपको राइडर कवरेज देता है बीमारी। पेड अप वैल्यू इस राइडर में भी नहीं है, सरेंडर वैल्यू भी नहीं है इस राइडर में। अभी तक हमने किसी भी राइडर में पेड अप वैल्यू और सरेंडर वैल्यू की फैसिलिटी नहीं देखी है। Number नौ, premium payment mode same as base plan. जैसा प्रीमियम आप अपनी मेन पॉलिसी में चुका रहे हैं उसी के साथ जोड़कर इस प्रीमियम को भी आपको चुकाना है। Number ten, premium rate yearly, इसकी रेट क्या है? Zero point one zero seven percent to one point nine three eight percent of rider sum assured. जितने का राइडर आप ले रहे हैं उसका जीरो पॉइंट एक सौ सात परसेंट से एक पॉइंट नौ सौ अड़तीस परसेंट तक आपको पेमेंट करना पड़ेगा। एग्जाम्पल क्या है sir? Rupees one lakh L I C new term assurance rider can be purchased at one hundred seven rupees to one hundred one thousand nine hundred thirty eight rupees yearly payment. आप एक सौ सात रुपए से लेकर उन्नीस सौ अड़तीस रुपए खर्च करके सालाना आप एक लाख रुपए का ये राइडर ले सकते हैं। फिर से कह रहा हूं कि ये अलग-अलग क्यों है प्रीमियम रेट, क्योंकि जो कम एज का है उससे कम प्रीमियम लिया जाता है, उससे कम प्रीमियम रेट है उसकी, और जिसकी उम्र ज्यादा हो चुकी है उसकी प्रीमियम रेट ज्यादा है, तो प्रीमियम रेट के अनुसार वो पेमेंट किया जाता है। ठीक है, फिर से कह रहा हूं, राइडर के बेनिफिट मेन पॉलिसी से अलग होते हैं। मेन पॉलिसी में जितना बेनिफिट मिल रहा है वो तो मिलता ही है, साथ में राइडर कितने का लिया है वो एक्स्ट्रा बेनिफिट और आपको दिया जाता है। अगर 10 लाख की मूल पॉलिसी है और 10 लाख का ही आपने राइडर ले लिया तो आपको बेनिफिट कितना मिलेगा? 20 लाख का। फिर आगे बढ़ते हैं तो देखिए 11 number, rider term regular premium policy 5 to 35 years है। अगर रेगुलर प्रीमियम पॉलिसी है तो 5 से 35 साल का है राइडर टर्म, आप ले सकते हैं, मिनिमम 5 साल का ले सकते हैं और मैक्सिमम 35 साल का ये राइडर ले सकते हैं। और अगर लिमिटेड प्रीमियम पॉलिसी है तो आप मिनिमम 10 साल और मैक्सिमम 35 साल तक, 35 साल के लिए ये राइडर ले सकते हैं। ध्यान दें, रेगुलर प्रीमियम क्या होता है, जो कंटिन्यू जितने साल की पॉलिसी लेते हैं अगर उतने साल तक प्रीमियम चुकाना हो तो उसे हम रेगुलर प्रीमियम पॉलिसी कहते हैं।
और लिमिटेड प्रीमियम पॉलिसी क्या होती है कि जितने साल का हमने पॉलिसी लिया है उससे कम साल तक अगर हम प्रीमियम चुकाते हैं तो उसे हम लिमिटेड प्रीमियम पॉलिसी कहते हैं। नंबर बारह, वेटिंग पीरियड क्या है इसका? 90 डेज। वेटिंग पीरियड क्या होता है? जिसके बाद इसका क्लेम चालू होता है, जिसके बाद इसका रिस्क कवरेज चालू होता है। तो इस पॉलिसी का रिस्क कवरेज 90 डेज के बाद स्टार्ट होगा। After commencement and revival of policy, not applicable of illness due to accident. ध्यान दे, अगर आपने इस पॉलिसी को स्टार्ट किया है या इस पॉलिसी को रिवाइव किया है, पहले बंद हो गई, लैप्स हो गई थी, फिर उसको रिवाइव किया, तो दोनों ही केस में जब 90 डेज हो जाएंगे कंप्लीट, उसके बाद इस पॉलिसी से आपको बेनिफिट मिलना स्टार्ट होगा। अगर 90 डेज के अंदर आपको कोई इलनेस हो गई तो आपको कोई बेनिफिट नहीं दिया जाएगा, और अगर एक्सीडेंट के कारण कोई इलनेस हो रही है तो उस केस में 90 डेज अप्लाई नहीं होते हैं। फिर है 13 number, on first diagnosis of any of the 15 critical illness as mentioned below, the critical illness sum insured shall be payable if person survived more than 30 days survival period and then after riders coverage ends. तो ध्यान दें कि 15 तरह की बीमारियां हैं जिसमें आपको मेन जो बड़ी-बड़ी 15 तरह की बीमारियां हैं उसमें ये राइडर काम आता है। हर जगह काम नहीं आता, केवल 15 तरह की बीमारियों में ही राइडर काम आता है और आपको बेनिफिट मिलता है। अभी 15 बीमारियां कौन सी है मैं उसकी लिस्ट बताऊंगा। The critical illness sum assured shall be payable if person survived more than 30 days survival period. अगर बीमारी होने के बाद, अगर पहला डायग्नोसिस किया और इन 15 बीमारियों में से अगर कोई बीमारी पाई गई व्यक्ति में, तो उसे जितना भी बीमा था वो सारा का सारा एक साथ वो सारा पैसा दे दिया जाएगा। मान लीजिए 10 लाख रुपए का ये राइडर ले रखा है और 15 बीमारियों में से कोई बीमारी उसकी पाई गई, तो बीमारी पाते ही उसको सारा का सारा 10 लाख का जो बीमा उसने कर रखा है, ये राइडर ले रखा है, वो सारा पैसा उसको हैंड टू हैंड सारा एक साथ दे दिया जाएगा। ध्यान दें, सर्वाइवल पीरियड 30 डेज जरूर है कि कम से कम 30 दिन उसका जीवित रहना जरूरी है बीमारी पता चलने के। अगर बीमारी पता चलते ही वो खत्म हो जाता है तो उस राइडर का बेनिफिट उसे नहीं मिलेगा। बीमारी पता चली, कम से कम 30 दिन हो गए, उसके बाद इस राइडर का उसे बेनिफिट मिलेगा। और एक बार जब राइडर का बेनिफिट मिल गया उसके बाद इस राइडर का कवरेज खत्म हो जाता है, फिर भविष्य में किसी प्रकार का कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा। मान लीजिए अगर किसी व्यक्ति को इनमें से कोई एक बीमारी पता चलती है और 10 लाख रुपए का जो सम अश्योर्ड अमाउंट इसने करा रखा है मान लीजिए इस राइडर के लिए, तो उसको 10 लाख रुपए मिल जाएंगे। फिर उसके बाद एक बार 10 लाख रुपए मिल गए, ये राइडर फिनिश हो जाता है। भविष्य में इस राइडर से किसी प्रकार का अन्य कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा, यानी कि एक ही बार बेनिफिट मिलेगा और एक ही बार में सारा पैसा एक साथ दे दिया जाता है। तो अब देख लेते हैं वो 15 बीमारियां कौन कौन सी है। तो ये 15 बीमारियां ये हैं, आप नाम पढ़ सकते हैं यहाँ पे, आप इसको देख लेना कौन कौन सी 15 बीमारियां हैं जिसमें ये राइडर काम करते हैं। फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग नंबर 6 प्लान देखते हैं, LIC premium waiver benefit rider. ये है लास्ट प्लान जिसका नाम है प्रीमियम वेवर बेनिफिट राइडर। इसकी क्या कंडीशन है देखिए, minimum and maximum sum assured.
All future premiums will be waived under the base policy till the expiry of rider term. इसमें कोई सम अश्योर्ड नहीं है। इस राइडर को लेने के बाद कोई बीमा राशि नहीं है इसकी। इसमें क्या होता है कि जितने का आपने ये राइडर लिया है, जितने की आपने बेस पॉलिसी ली है, उसके सभी प्रीमियम फ्यूचर के माफ कर दिए जाएंगे। बस यही इस राइडर की खास बात है। इस राइडर को जो आप लेंगे अगर प्रीमियम वेवर बेनिफिट राइडर, तो इसके नाम में ही लिखा हुआ है प्रीमियम वेवर। इस राइडर को ले लेते हैं और कोई प्रॉब्लम होती है तो भविष्य में जितना भी प्रीमियम आपको चुकाना पड़ेगा बेस पॉलिसी का, वो सारे और साथ में इस राइडर के भी सारे प्रीमियम, समस्त प्रीमियम समाप्त हो जाएंगे और आपको कोई पेमेंट नहीं करनी पड़ेगी। नंबर दो, minimum age at parents entry 18 years. ध्यान दें कि ये राइडर बच्चों के लिए भी लिया जा सकता है, इसलिए पेरेंट्स की एंट्री इसमें कम से कम 18 वर्ष की एज होनी चाहिए। Start of the base policy और ड्यूरिंग द बेस पॉलिसी दोनों ही टाइम पे लिया जा सकता है। पॉलिसी के दौरान भी लिया जा सकता है ये राइडर और पॉलिसी स्टार्ट होते समय भी लिया जा सकता है। नंबर तीन, maximum age at parents entry. Parents की एंट्री 55 साल इसकी मैक्सिमम एज रखी गई है, यानी कि 18 से 55 साल का कोई भी व्यक्ति इस राइडर को ले सकता है। नंबर चार, maximum age at maturity. Maturity कितनी होनी चाहिए? 70 वर्ष। मैक्सिमम एज जो है वो 70 वर्ष रखी गई है। आप किसी भी एज में अगर एंट्री कर रहे हैं तो मैच्योरिटी की एज जरूर ध्यान रखना, 70 वर्ष हो जाएगी इस राइडर की। 70 वर्ष के बाद इस राइडर का बेनिफिट नहीं मिलता है। नंबर पांच, मैच्योरिटी बेनिफिट। किसी भी राइडर में किसी प्रकार का कोई मैच्योरिटी बेनिफिट नहीं दिया गया है। फिर है number six, paid up value, not acquire any paid up value, surrender value, no surrender value. किसी भी प्रकार के कोई राइडर में पेड अप वैल्यू और सरेंडर वैल्यू एप्लीकेबल नहीं होती है। नंबर आठ, premium payment mode same as base plan. जो बेस प्लान आपका है, जो मूल पॉलिसी है, मेन जो पॉलिसी है, उसमें जैसे पेमेंट चुका रहे थे वैसे ही इसके प्रीमियम की पेमेंट भी उसके साथ जोड़कर चुकानी है। नंबर नौ, प्रीमियम रेट ईयरली कितना है? 1.45% to 12.35% of the basic sum assured. सबसे महंगा अगर राइडर कहूं तो मैं यही है, क्योंकि बीमारियों से संबंधित राइडर है तो सबसे महंगा राइडर है। आपको 1.45% से 12.35% तक सालाना पैसा चुकाना होगा। एग्जाम्पल के लिए अगर ये राइडर आप 1 लाख रुपए का लेते हैं, LIC premium waiver benefit rider can be purchased at चौदह सौ पचास, four, fourteen hundred fifty rupees to twelve thousand three hundred fifty rupees yearly payment. ये राइडर आप, आपको लेना है तो चौदह सौ पचास रुपये से लेकर बारह हजार तीन सौ पचास रुपये तक का सालाना खर्चा करना पड़ सकता है आपको प्रति 1 लाख रुपए पे। फिर कह रहा हूं ये रेट क्यों चेंज है, जिनकी एज कम है उनका 1.45% लग रहा है और जैसे जैसे एज बढ़ती जा रही है वैसे वैसे प्रीमियम का रेट जो है वो भी बढ़ता चला जाएगा। तो ये है सारा इस राइडर का कमाल। फिर आगे 10 number rider term coverage. Rider term coverage देख लेते हैं। Outstanding premium paying term of the base plan. ध्यान दें, इस राइडर का बेनिफिट अनफॉर्चुनेट डेथ के केस में मिलेगा। डेथ कैसे भी हुई हो, अगर जो प्रीमियम भरने वाले व्यक्ति की अगर डेथ हो जाती है तब जाकर इस राइडर के तहत जो प्रीमियम है, फ्यूचर प्रीमियम्स, वो माफ किए जाएंगे। हमने देख लिया फ्यूचर प्रीमियम माफ करने का ये क्राइटेरिया है कि आउटस्टैंडिंग जितना भी प्रीमियम है पॉलिसी का, या तो वो माफ कर दिया जाएगा, या बच्चे की एज जितनी है उसे 25 में से घटा दीजिए, उतने साल का प्रीमियम माफ किया जाएगा। जैसे मान लीजिए अगर बच्चे की एज मान लीजिए 25 माइनस मान लीजिए 15 साल है बच्चे की एज, तो यानी कि अगले 10 साल का प्रीमियम माफ किया जाएगा। किसी भी सूरत में बच्चे की केवल 25 साल की एज तक का ही प्रीमियम माफ किया जाता है, उसके बाद बच्चे को कमाने लायक मान लिया जाता है, तो इसलिए उसके आगे अगर आपकी पॉलिसी जाती है तो उसका प्रीमियम फिर बच्चे को चुकाना पड़ता है। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। फ्रेंड्स, अगर मेरे चैनल पर किसी वीडियो को आप ढूंढना चाहते हैं तो उसको कैसे ढूंढेंगे? आप youtube.com पे जाके Information Technology Centre टाइप करें। जैसे ही ये टाइप करेंगे आपके पास इस तरह से ये चैनल खुलकर आ जाएंगे। ठीक है, ये मेरे चैनल का लोगो है। आप यहाँ क्लिक कर सकते हैं या नाम पर क्लिक कर सकते हैं, कहीं पर भी क्लिक करें। जैसे मैंने क्लिक किया तो ये मेरा चैनल खुल जाएगा और यहाँ आ जाना है प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में। आपको प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में अगर नीचे की साइड में आएंगे ना तो ये आपको मल्टीपल प्लेलिस्ट मिलेगी। आप मोबाइल में यूज करें या कंप्यूटर में, दोनों ही जगह पहले क्रिएटेड प्लेलिस्ट आती है, फिर उसके बाद मल्टीपल प्लेलिस्ट आती है। तो नेशनल पेंशन स्कीम के लिए इस प्लेलिस्ट पर क्लिक करना है। इसमें 97 वीडियोस हैं, आप देख सकते हैं। Share Market अगर आपको सीखना हो तो इस प्लेलिस्ट पे क्लिक करेंगे, व्यू प्लेलिस्ट, तो यहाँ 36 वीडियो है। इन्वेस्टमेंट से संबंधित जितने भी वीडियो अगर देखना चाहते हैं तो ये फाइनेंशियल सॉल्यूशंस है, इसकी प्लेलिस्ट आप चेक करें, यहाँ 29 वीडियोस हैं ऑलरेडी अभी। और टेक्निकल सॉल्यूशंस चाहते हैं, कंप्यूटर और मोबाइल की कोई प्रॉब्लम हो तो आप इस प्लेलिस्ट को क्लिक करें। कंप्यूटर सीखना चाहते हैं, बेसिक जानकारी चाहते हैं तो आप इस प्लेलिस्ट को क्लिक करें। फिर और नीचे जाएंगे आप अपने मोबाइल में या कंप्यूटर में, इधर दाईं तरफ जाएंगे क्लिक करके तो आपको एसबीआई की समस्त स्कीम्स की जानकारी मिलेगी इस प्लेलिस्ट में। पोस्ट ऑफिस की कोई भी स्कीम आपको इस प्लेलिस्ट में देखने को मिलेगी। Gold investment, sovereign gold bond, जितनी भी गोल्ड की इन्वेस्टमेंट की स्कीम्स है वो सारी इसमें देखने को मिलेगी। CCS NPS rules के लिए अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है, आप इसको देख सकते हैं। क्रिप्टो करेंसी की भी प्लेलिस्ट है और इसके अलावा आप देखेंगे तो पब्लिक प्रोविडेंट फंड की स्कीम है, कंप्लीट सीरीज है, एफडी, आरडी, फिक्स्ड डिपॉजिट और ये जो रिकरिंग डिपॉजिट होती है उससे संबंधित कंप्लीट प्लेलिस्ट है। एम एस एक्सेल अगर आप सीखना चाहते हैं तो M S Excel master series है मेरे पास, ग्रेचुइटी के लिए ग्रेचुइटी की सीरीज है। तो ये तो हो गई प्लेलिस्ट जिसमें आप मोबाइल और कंप्यूटर दोनों में देख सकते हैं। लेकिन अगर आपको वीडियो सर्च करना हो कोई पर्टिकुलर की प्लेलिस्ट से नहीं, कोई वीडियो सर्च करना हो तो कैसे करेंगे आप? आप कंप्यूटर में ये वीडियो वाले सेक्शन पे क्लिक करना और अब आपको क्या करना है, ये सर्च वाला बटन है, इस सर्च वाले बटन पर क्लिक करना। और अब आप अगर शेयर बाजार से संबंधित कोई वीडियो चाहते हैं तो यहाँ केवल इतना सा टाइप करें शेयर और सर्च करें, तो यहाँ शेयर से संबंधित, Share Market से संबंधित सारे वीडियो दिखाई देंगे। Share Market के लिए सबसे बेस्ट वीडियो है मनी कंट्रोल कैसे यूज करें, है ना, ये आप जरूर देख लेना। तो यहाँ बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे आपको। फिर है अगर नेशनल पेंशन स्कीम के बारे में आप जानना चाहते हैं तो एनपीएस लिख दे, तो एनपीएस लिखेंगे तो देखिए एनपीएस के ऊपर बहुत सारे वीडियो है, बहुत सारे, मतलब गूगल के सबसे ज्यादा वीडियो मेरे ही चैनल पर है। फिर है ग्रेचुइटी अगर जानना चाहते हैं तो आप ग्रेचुइटी के बारे में लिख दें, ठीक है। ये ग्रेचुइटी मैंने लिखी और सर्च किया तो देखिए ग्रेचुइटी से संबंधित जितने भी टॉपिक्स हैं वो सारे कवर हो जाएंगे। फिर अगर आपको पब्लिक प्रोविडेंट फंड देखना हो कि पब्लिक प्रोविडेंट फंड के वीडियो कौन कौन से हैं सर के पास, तो पीपीएफ लिखें और सर्च करें तो ये पीपीएफ के सारे वीडियो दिखाई देंगे, ठीक है। फिर उसके बाद अगर आपको SBI, state bank of India की कोई स्कीम्स के वीडियो देखने हो तो यहाँ एसबीआई लिखें और सर्च करें, यहाँ एसबीआई से संबंधित समस्त वीडियो आपको देखने को मिलेंगे। फिर अगर आपको पोस्ट गोल्ड की स्कीम्स जाननी हो कि गोल्ड इन्वेस्ट, गोल्ड में कैसे इन्वेस्ट करें और कौन-कौन सी स्कीम्स है, तो गोल्ड लिखें और गोल्ड पे क्लिक करें तो आपको सारी गोल्ड की स्कीम्स यहाँ देखने को मिल जाएंगी। फिर अगर आपको पोस्ट ऑफिस की कोई स्कीम देखनी है कि पोस्ट ऑफिस से संबंधित कोई स्कीम हो जो आप देखना चाहते हो तो आप पोस्ट लिखें और सर्च करें तो आपको यहाँ दिख जाएगा पोस्ट ऑफिस की सारी स्कीम्स है। जितने भी इंश्योरेंस प्लान है पोस्ट ऑफिस के वो सारे मैंने यहाँ दे दिए हैं। फिर उसके बाद है एफडी, अगर आप जानना चाहते हो फिक्स्ड डिपॉजिट स्कीम्स कौन कौन सी है, सर के पास कौन सी वीडियो है, तो एफडी लिखें और एफडी के जितने भी वीडियो हैं, जितने भी इंटरेस्ट रेट है अलग अलग बैंक्स की, वो सारी आपको यहाँ देखने को मिल जाएंगी। और फिर अगर आप एमएस एक्सेल सीखना चाहते हैं तो यहाँ एक्सेल लिखें, यहाँ केवल आपको क्या लिखना है, एक्सेल लिखना है और एक्सेल लिख के क्लिक कर देना है तो आपको यहाँ एमएस एक्सेल के भी वीडियो देखने को मिल जाएंगे। और इसके अलावा भी अगर आपको कोई भी योजना जाननी हो, जैसे सुकन्या समृद्धि योजना, सुकन्या समृद्धि, सुकन्या जाननी है मेरे को मान लो, तो मैं यहाँ सुकन्या लिख देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ मेरे को वीडियो देखने को मिल जाएगा सुकन्या समृद्धि योजना। तो जो भी योजना या जो भी आपके मन में हो कि मुझे इस चीज से संबंधित कोई टॉपिक सर के चैनल पर है, तो आप यहाँ वो टॉपिक लिख दें, आपको उससे संबंधित वीडियो मिल जाएगा जहां तक संभावना है। अगर चैनल अच्छा लगा हो तो Subscribe जरूर करें।